जय हिंद students, I am Prathamesh Niranjani, your economics mentor. बच्चों कैसे हैं आप लोग? बच्चों लास्ट लेक्चर के अंदर हम लोगों ने पॉलिटी का क्रैश कोर्स पूरी तरीके से कंप्लीट कर दिया है। आज का हमारा ECONOMICS का पहला लेक्चर होने वाला है। ECONOMICS के अगर पोर्शन की मैं NDA exam में बात करूं तो हर साल कुछ ना कुछ क्वेश्चंस ECONOMICS से आते ही हैं। और इस बार यह देखा गया है कि कंट्री के अंदर कोविड नाइनटीन सिचुएशन के बाद बहुत सारे इकोनॉमिकल चेंजेस हुए हैं, तो ECONOMICS से क्वेश्चन आने की संभावनाएं इस बार एग्जाम्स में बढ़ जाती हैं, क्योंकि अदर एग्जाम्स में भी ECONOMICS के क्वेश्चंस का वेटेज इस बार बढ़ा दिया गया है। देखिए ECONOMICS की अगर मैं सिलेबस की यहां पर बात करूं तो जैसा कि हमने पहले भी कहा है मैंने आपसे कि ECONOMICS का सिलेबस प्रॉपरली कहीं पे डिफाइन नहीं किया जाता है, बट स्टिल हर साल कुछ ना कुछ क्वेश्चंस ECONOMICS से पूछे जाते हैं। यहां पर वो ECONOMICS की आपकी जनरल या बेसिक समझ के बारे में जानना चाहते हैं। अगर मैं मेजरली टॉपिक्स की बात करूं, ECONOMICS से जो टॉपिक्स आ सकते हैं तो मेजरली वो होते हैं हमारे national income, जिसको हम आज डिस्कस करने वाले हैं, प्लानिंग इन इंडिया, भारत में प्लानिंग कैसे की जाती है, फाइव ईयर प्लान्स की बात करें तो वो एक बहुत ही मेजर टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसके अलावा हम बात करें कि इंटरनेशनल फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशंस, जैसे आईएमएफ की हम बात कर रहे हैं, वर्ल्ड बैंक की बात कर रहे हैं। इसके अलावा अगर यूनाइटेड नेशंस की भी बात कर ली जाए तो यहां से भी क्वेश्चंस बन के आते हैं आपकी NDA exam के अंदर। दैट्स वाई NDA के अंदर ECONOMICS को समझना भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ECONOMICS एज अ सब्जेक्ट कोई बहुत ही डिफिकल्ट सा सब्जेक्ट नहीं है। नॉर्मली बच्चों को ये लगता है कि ECONOMICS जो है वो बहुत डिफिकल्ट सा सब्जेक्ट होगा, इंटरेस्टिंग नहीं होगा, या ECONOMICS के अंदर चीजें जो है वो उनको समझ में नहीं आएगी। देखिए ECONOMICS अगर मेरे हिसाब से बात की जाए तो जितने भी सब्जेक्ट्स हम पढ़ते हैं, सबसे इजी और सबसे आसान जो सब्जेक्ट है वो ECONOMICS ही होता है। बिकॉज ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसका यूज हम जनरल लाइफ में करते ही हैं। रोज आप जो कर रहे हैं, जो आप मनी के ट्रांजेक्शन्स करते हैं, आपने कहीं से रिचार्ज करवाया है, आपने पेटीएम से मनी पे करा है, वो भी ECONOMICS का पार्ट है। आप बाहर जाते हैं, बाहर जाते ही आपने किसी मॉल से या सड़क पे खड़े हुए किसी दुकान से अगर कोई कमोडिटी परचेस करी है, वो भी ECONOMICS है। आपके घर में आपके पेरेंट्स आपकी फीस स्कूल में पे कर रहे हैं, या आपके फादर को सैलरी मिल रही है, या बिजनेस है तो उसके अंदर ट्रांजेक्शन हो रहा है, ये भी ECONOMICS है। तो ECONOMICS हमारा सभी जगह पर होता है। सिर्फ एक छोटी सी चीज है कि इसे आसान तरीके से समझ लिया जाए तो ये सब्जेक्ट बड़ा ही इंटरेस्टिंग और बड़ा ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। आज हम ECONOMICS को इसी तरीके से आसान तरीके से समझेंगे ताकि आपकी एक प्रॉपर समझ बैठ जाए ECONOMICS एज ए सब्जेक्ट को लेकर, और बेसिक्स से रिलेटेड या हायर लेवल का भी कोई क्वेश्चन अगर NDA में आता है तो आप उस क्वेश्चन को बड़े ही आराम से अटेम्प्ट कर पाए। चलिए बच्चों आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि ECONOMICS के और सारी एग्जाम्स के जो लेक्चर हैं, जो पीडीएफ हैं, जो पीपीटीज हैं और जो डीपीपीज हैं, वो सारी की सारी हमारी PW app या फिजिक्स वाला ऐप के ऊपर अवेलेबल है। आपको प्ले स्टोर के ऊपर फिजिक्स वाला ऐप को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करते ही आपको वहां पर SHAKTI Batch का लोगो मिलेगा। SHAKTI Batch के लोगो पे क्लिक करते ही आप फिजिक्स वाला बैच के फिजिक्स वाला ऐप के ऊपर SHAKTI Batch के लिए सब्सक्राइब हो जाएंगे।
SHAKTI Batch free of cost है। यहां पर जितने भी क्लासेस अवेलेबल हैं उसका कोई भी आपसे चार्ज नहीं लिया जाएगा। डीपीपीस प्रोवाइड की जाएगी आपको, उसका भी कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। चलिए बच्चों समझते हैं बेसिकली ECONOMICS क्या है। बड़े ही जनरल मैनर के अंदर, बड़े ही आराम से और सिंपल वर्ड्स में ECONOMICS को समझते हैं। ECONOMICS जिसे हिंदी में क्या कहा जाता है बच्चों, ECONOMICS की बात की जाए तो यहां पर इसे अर्थशास्त्र के नाम से भी जाना जाता है। अब यहां पर एक डेफिनेशन आपको मिल रही होगी, बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन है, सबसे सिंपल डेफिनेशन है ECONOMICS की। ECONOMICS क्या है? Economics is a social science concerned with the production, distribution and consumption of goods and services. ECONOMICS जो है वो एक सोशल साइंस होता है, सामाजिक विज्ञान होता है, जो किससे रिलेटेड होता है? पहली चीज क्या हो रही है? प्रोडक्शन हो रहा है, किसी चीज को बनाया, प्रोड्यूस किया, प्रोडक्शन। दूसरा होता है कंजम, दूसरा हो रहा है डिस्ट्रीब्यूशन, बनाने के बाद उस चीज को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। और तीसरा क्या होता है? कंजम्पशन। कंजम्पशन का मतलब ये होता है कि आपने उस चीज को कंज्यूम कर लिया है, उसका यूज कर लिया है, उसका उपभोग कर लिया, हिंदी में कहा जाता है। तो ये जो तीन चीजें होती है ना, तीन स्टेप, यही हमारा ECONOMICS है। इसके अलावा दूसरा कुछ भी ECONOMICS नहीं है। ECONOMICS के अंदर ये तीन चीजें ही आती हैं। अब यहां पर कंजम्पशन, प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन किसका हो रहा है? ये तीनों चीजें हो रही हैं गुड्स एंड सर्विसेज की। चलिए इसको एक सिंपल से एग्जांपल से हम समझते हैं कि बेसिकली ECONOMICS है क्या और ये डेफिनेशन बेसिकली कहना क्या चाहती है। देखिए बच्चों, अगर यहां पर प्रॉपरली मैं बात करूं, मान लेते हैं कि एक फैक्ट्री है, फैक्ट्री के अंदर कार बनाई जा रही है, किसी कार को प्रोड्यूस किया जा रहा है, किसी व्हीकल को प्रोड्यूस किया जा रहा है। तो जब इस व्हीकल को प्रोड्यूस किया जाता है इस फैक्ट्री के अंदर, तब ये ECONOMICS की कौन सी स्टेप की बात करता है? ये बात कर रहा है प्रोडक्शन की, कि कोई चीज प्रोड्यूस की जा रही है। दूसरा स्टेप यहां पर क्या हो जाता है कि उस चीज को डिस्ट्रीब्यूट करना। अब डिस्ट्रीब्यूट कहां किया जाएगा? अगर कार यहां पर बन जाएगी, फैक्ट्री के अंदर आपने इस व्हीकल को बना लिया है, उसके बाद वो व्हीकल कहां पर जाएगा? वो व्हीकल जाएगा शोरूम्स के अंदर बिकने के लिए, दैट मींस डिस्ट्रीब्यूट होने के लिए। और लास्ट में क्या होता है? कंजम्पशन। कंजम्पशन का बेसिकली मतलब क्या है कि जब वो शोरूम के अंदर जाता है तो आप में से, हम में से ही कुछ लोग उस कार को क्या कर लेते हैं, परचेस कर लेते हैं। तो देखिए तीनों स्टेप्स के अंदर क्या हुआ है। पहली चीज में हुआ यह कि हमने रॉ मटेरियल निकाला है, रॉ मटेरियल कच्चे माल से हमने क्या बनाया है, फैक्ट्री के अंदर किसी चीज का प्रोडक्शन किया। प्रोडक्शन करने के बाद हमने उसको कहां पर भेजा, डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर के अंदर भेजा। डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर के अंदर भेजने के बाद कस्टमर ने उस कार को परचेस कर लिया, दैट मींस कंज्यूम कर लिया। अब यहां पर कहीं ना कहीं जो ट्रांजैक्शन हो रहा है वो किसका हो रहा है, मनी का हो रहा है, पैसों का हो रहा है। तो ECONOMICS सिर्फ यही चलता है, लेन देन, कि कोई चीज आपने किसी से ली है और उसके बदले में आपने उसे कोई चीज दे दी है। अब जैसे अगर मैं प्रिमिटिव टाइम की बात करूं कि ECONOMICS ऐसा नहीं है कि अभी अभी ये सब्जेक्ट आया है, ह्यूमनाइजेशन से, पुरानी सभ्यता से, और इवन अगर मैं बात करूं कि काफी पुराने टाइम से, आदि मानव काल से ECONOMICS रहा है। पहले ये सिस्टम नहीं होता था कि आपको अगर 10 किलो चावल खरीदने हैं तो आप उसके बदले क्या दे देते हो, मनी दे देते हो, पैसा दे देते हो। आज के टाइम पे हम यही करते हैं कि आप अगर मार्केट में गए हैं, आप किसी फूड स्टॉल पे गए हैं, आपको वहां पर कुछ चीज आपने खाई है, आप पेटीएम से पेमेंट कर देते हो या कैश के अंदर मनी दे देते हो। पहले ये नहीं होता था। पहले की अगर मैं बात करूं तो शुरुआत में चलता था बार्टर सिस्टम। बार्टर सिस्टम का मतलब क्या होता है, जैसे आपने सुना होगा कि 10 किलो चावल के बदले 10 किलो गेहूं दे दिए गए, कि कोई एक कमोडिटी के बदले दूसरी कमोडिटी आप दे देते थे। आप मनी का ट्रांजैक्शन यहां पर नहीं कर रहे हैं। बट जैसे जैसे टाइम चेंज होता गया, ECONOMICS के अंदर भी चेंजेस आते गए। आज के टाइम पे क्या होता है, अगर हमें किसी कमोडिटी को बाय करना है, जैसे अगर इस पर्सन को इस कार को बाय करना है तो उसे क्या पेमेंट करना होगा, उसे मनी पेमेंट करनी होगी, रुपीस के अंदर पेमेंट करनी होगी। अगर वो इंडिया के अंदर बाय कर रहा हो तो, अमेरिका में बाय कर रहा है तो डॉलर्स के अंदर पेमेंट करना होगा। तो ECONOMICS का ये सीधा सा फंडा है। दैट मींस ECONOMICS जिस दूसरे बेस पे काम करता है वो क्या होता है बच्चों, डिमांड एंड सप्लाई। ये डिमांड एंड सप्लाई क्या होता है, इसी लेक्चर में आगे हम इस चीज को समझेंगे, है ना। तो चलिए बहुत सिंपल से वर्ड्स के अंदर हमने डिफाइन कर लिया है कि ECONOMICS होता क्या है। प्रोडक्शन होता है यहाँ पर, डिस्ट्रीब्यूशन होता है और कंजम्पशन की बात की जाती है। यही हमारा जनरल ECONOMICS है। अब चलिए इसके एक दूसरे एस्पेक्ट्स को समझ लेते हैं कि यहां पर दो चीजें लिखी हैं। एक चीजें लिखी है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन किया जा रहा है, जो प्रोडक्शन किया जा रहा है और जो कंजम्पशन किया जा रहा है, ये मेजरली दो चीजों का हो रहा है। पहला क्या है यहां पर, गुड्स, कि गुड्स का डिस्ट्रीब्यूशन, गुड्स का प्रोडक्शन एंड गुड्स का कंजम्पशन। दूसरा है सर्विसेज। अब यहां पर ये थोड़ा सा जानना जरूरी है कि गुड्स क्या होते हैं और सर्विसेज बेसिकली क्या होती है। चलिए इसको देख लेते हैं। पहले गुड्स का एक डेफिनेशन देखते हैं। गुड्स का मतलब है any item, material and consumable substance which are sold to the consumers is called good. ऐसी कोई आइटम, ऐसा कोई गुड्स, ऐसा कोई सामान जिसे कस्टमर सीधे कंज्यूम कर लेता है, जिसका सीधे उपयोग कर लेता है, उपभोग करता है। इसके अंदर एक दूसरा पॉइंट भी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि जो गुड्स होते हैं दे आर फिजिकली विजिबल, ये आपको दिखाई देते हैं। जैसे यहां पर एग्जांपल की मैं बात करूं तो देखिए आपका जो फोन है, ये आईफोन का पिक्चर है, आपका जो फोन है ये भी गुड्स की कैटेगरी में आता है। आप अगर एक ग्रोसरी स्टोर्स के अंदर जितना सामान रखा हुआ है ये भी गुड्स की कैटेगरी में आता है। तीसरी अगर मैं बात करूं कि आप जिस बुक से पढ़ाई करते हैं वो बुक्स भी गुड्स की कैटेगरी में ही आती है। तो बेसिकली जिन सामान का या जिन भी कह सकते हैं कि जिन भी कमोडिटीज का उपयोग आप डायरेक्टली, आपने पैसा दिया और आपने उसका यूज करना स्टार्ट कर दिया, और ऐसी कमोडिटीज जो आपको फिजिकली दिख रही हैं, जैसे बुक आपको दिखती है, यहां पर आपको फोन दिख रहा है, यहां पर आपको जो मटेरियल्स हैं, ये सारे मटेरियल यहां पर दिख रहे हैं। तो ये सारी जो कमोडिटीज होती हैं जो फिजिकली दिखती हैं और डायरेक्टली कंज्यूमेबल गुड्स होती हैं, ये क्या कहलाती हैं बच्चों? गुड्स कहलाती हैं। अब इसके अलावा दूसरी चीज थी सर्विसेज। अब यहां पर गुड्स को थोड़ा सा मैं और बता देता हूं कि आपको फोन परचेस करना है, आप क्या करते हैं, मार्केट में जाएंगे और आपने मार्केट के अंदर पैसे दिए और वो आपको एक फिजिकल थिंग दे देगा, ऐसी चीज जिसको आप छू सकते हो, महसूस कर सकते हो। वो छूने और महसूस करने वाली चीज क्या होगी? फोन होगी। तो that means ऐसी चीजें जिन्हें आप छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, जो दिखती है वही बेसिकली क्या होती है, हमारी गुड्स होती है। जैसे फोन आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये कमोडिटीज दिख रही हैं, बुक्स आपको दिख रही हैं, आप डायरेक्टली कंज्यूम कर सकते हैं। तो ECONOMICS के अंदर जो ट्रांजेक्शन हो रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, वो गुड्स का होता है। और दूसरी चीज जो दूसरी इंपॉर्टेंट है वो होती है बच्चों सर्विसेज। सर्विसेज का मतलब क्या होता है देख लेते हैं। A service is a transaction in which no physical goods are transferred from the seller to the buyer. यहां पर एक सिंपल सी चीज लिखी है कि सर्विसेज का मतलब बेसिकली ये होता है कि कोई भी फिजिकल गुड ट्रांसफर नहीं होगा सेलर से बायर की तरफ। मतलब ये कि आपने किसी को पैसे दिए तो उसने आपको कोई फिजिकल सामान नहीं दे दिया है, कोई ऐसी चीज नहीं दी जो आपको दिख रही है। अब आप सोच रहे होंगे कि बच्चे सर ऐसा कैसे हो सकता है, हम किसी को पैसे दें और उसके बाद वो हमको कुछ सामान भी नहीं दे रहा है, तो हम उसको पैसे क्यों देंगे। चलिए मैं इसका एक सिंपल सा एग्जाम्पल बताता हूं। देखिए यहां पर एक सिंपल सा एग्जाम्पल है। आप किसी भी टैक्सी सर्विस का जब यूज करते हैं, ओला का या उबर का यूज करते हैं, किसी भी टैक्सी से आप जाते हैं, रिक्शा से जा रहे हैं, टैक्सी से जा रहे हैं, इवन एरोप्लेन से आप जाते हैं, जब आप टैक्सी वाले को पैसे देते हैं, उस पैसे के बदले वो आपको कोई गुड्स नहीं दे रहा है, वो सामान नहीं दे रहा है कि आपने टैक्सी वाले को पैसे दे दिए तो टैक्सी वाले ने अपनी कार ही आपको दे दी, वो ये नहीं होता है। वो क्या करता है, आपको जितनी दूर जाना है उतनी दूर वो छोड़ देता है और उसका वो क्या बना देता है, बिल बना देता है, और वो बिल वो आप पे कर देते। तो आपको कुछ मिला क्या टैक्सी वाले को जब आपने इस पैसे दिए थे? तो कुछ भी नहीं मिला। आपने सिर्फ उस सर्विस को अक्यूमुलेट किया है। That means यहां पर आपको कोई फिजिकल गुड नहीं मिला, बट उस टैक्सी ड्राइवर ने आपको एक सुविधा दी है, वो आपको आपके पर्टिकुलर प्लेस के ऊपर पहुंचा देता है। ऐसा ही अब दूसरा एग्जांपल हम लेते हैं, सिम कार्ड्स। अब क्या होता है, अब अभी एक बार तो आपने जब सिम कार्ड परचेस करा तो परचेस करने पे आपको सिम कार्ड मिल जाता है, तब तो वहां पर वो किसमें आ गया, सिम कार्ड गुड्स के अंदर आ गया कि आपने पैसे दिए और दुकानदार ने आपको सिम कार्ड एक फिजिकल थिंग दे दी, तो वो क्या आ जाता है, गुड्स के अंदर। अब आप क्या करते हैं, हर महीने आप अपने सिम कार्ड के अंदर रिचार्ज करवा रहे हैं। जब आप रिचार्ज के लिए पेमेंट करते हो आपके पेटीएम से या दुकान के ऊपर जाके, तो क्या शॉप ऑनर आपको कोई चीज दे देता है रिचार्ज के आपको फिजिकल थिंग में देता? नहीं, वो सर्विस आपके फोन में आ जाती है। अब वो सर्विस क्या होती है कि आप इंटरनेट का यूज कर सकते हैं, कॉलिंग कर सकते हैं, डेटा का यूज कर सकते हैं। तो यही सारी चीजें जो फिजिकली दिख नहीं रही हैं बट आप उन सुविधाओं का उपयोग करते हैं, ये सारी चीजें किसमें आती हैं बच्चों, सर्विसेज के अंदर आती हैं। इसका एक और एग्जांपल हम ले लेते हैं।
आपकी कार हो गई है खराब, आपकी कार खराब हो गई है, हाईवे के ऊपर जा रहे हैं, आप एक मैकेनिक की शॉप के ऊपर जाते हैं, मैकेनिक बोलता है कि ठीक है सर मैं आपकी कार तो ठीक कर दूंगा, मैं कोई नया पार्ट्स नहीं डाल रहा हूं, बट उसके बदले मैं हजार रुपए आपसे लूंगा। तो आप पेमेंट करते हैं, बिल्कुल करते हैं। अब ऐसा नहीं कि हजार रुपए आपने दिए तो मैकेनिक ने आपको कोई फिजिकल थिंग दे दी, नहीं, उसने अपनी स्किल का यूज करके आपकी कार को सुधार दिया है। तो ये सारी चीजें किसके अंदर आती है बच्चों? सर्विसेज में। और इसका सबसे सिंपल एग्जांपल अगर मैं बताऊं, आप जब स्कूल्स में जाते हैं, आप जब स्कूल्स के अंदर जाते हैं तो आपके टीचर, आप जब पेमेंट कर रहे हैं स्कूल के अंदर, आप स्कूल की फीस पे करते हैं, तो ऐसा नहीं होता कि आपके टीचर आपको कोई फिजिकल थिंग दे रहे हैं, वो आपको नॉलेज देते हैं, वो आपको ज्ञान देते हैं। तो ये ज्ञान ही बेसिकली क्या कहलाता है, इसी की तो हम बात कर रहे हैं। यही क्या होता है बच्चों हमारा, इस ये चीजें जो है ये सर्विसेज के अंदर आती है कि ट्रांजेक्शन के बदले जब आपको कोई फिजिकल गुड्स नहीं मिलता है। I hope आपको सिंपल सा जो कॉन्सेप्ट है हमारा गुड्स एंड सर्विसेज का, ये समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। फादर ऑफ ECONOMICS, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है और पूछा जा सकता है कि ECONOMICS के फादर कौन है, किन्हें फादर ऑफ ECONOMICS कहा जाता है। एक ही नाम बार बार सामने आता है, जब भी फादर ऑफ ECONOMICS की बात की जाएगी तो एक नाम हमेशा सामने आएगा, वो होता है एडम स्मिथ। एडम स्मिथ जो है वो फादर ऑफ ECONOMICS के नाम से जाने जाते हैं। NDA economics के अंदर बेसिक में ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चंस आपसे पूछ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए कि इन फैक्चुअल क्वेश्चंस का आंसर क्या होगा। तो एडम स्मिथ यहां पर फादर ऑफ ECONOMICS के नाम से जाने जाते हैं। इन्होंने एक बुक लिखी है और इनकी एक थ्योरी है बेसिकली, अगर मैं बात करूं, इस थ्योरी का नाम था द वेल्थ ऑफ नेशन। ये भी पॉइंट याद रखिएगा कि the wealth of nation book Adam Smith के थ्रू लिखी गई है, जिसके अंदर उन्होंने बेसिकली ECONOMICS के बारे में बात करी है। ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट, फादर ऑफ ECONOMICS कौन हो गए हमारे? एडम स्मिथ हो गए। इन्होंने जिस बुक को लिखा है, जिस बुक के बारे में बात करी है, उस बुक का क्या नाम है? द वेल्थ ऑफ नेशन। और यहां पर जो जीडीपी का कॉन्सेप्ट होता है, जो हम आगे इसी लेक्चर में समझने वाले हैं, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ये जो जीडीपी का कॉन्सेप्ट है ये भी एडम स्मिथ ने ही क्रिएट किया है। इस कॉन्सेप्ट को क्रिएट करने के कारण ही एडम स्मिथ को फादर ऑफ ECONOMICS कहा जाता है। याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्वेश्चंस आपसे इस डायरेक्टली फॉर्म में पूछे जा सकते हैं एनडी के exam में कि फादर ऑफ ECONOMICS कौन है यहां पर। चलिए बच्चों नेक्स्ट पॉइंट की बात की जाए कि ब्रांचेस ऑफ ECONOMICS क्या होती है, ECONOMICS की कितनी ब्रांचेस होती हैं। तो अगर मैं प्रॉपरली बात करूं तो ECONOMICS की मेजरली दो ब्रांचेस होती हैं। पहला होता है माइक्रो ECONOMICS और दूसरी ब्रांच होती है आपकी मैक्रो ECONOMICS। अब देखिए नाम से ही यहां पर चीजें आपको समझ में आ जाएगी। माइक्रो बिल्कुल छोटा और ये मैक्रो that means इतना छोटा नहीं है, ये उससे बड़ा है थोड़ा सा। Micro economics and macro economics. चलिए दोनों ही कॉन्सेप्ट को प्रॉपरली समझते हैं कि दोनों कॉन्सेप्ट बेसिकली कहना क्या चाह रहे हैं।
बच्चों पहला कॉन्सेप्ट हमारा है यहाँ पर माइक्रो ECONOMICS का, नाम से ही क्लियर हो रहा है माइक्रो ECONOMICS. देखिए पहले इसका एक छोटा सा डेफिनेशन देख लेते हैं। Micro economics is the study of individual households and firms behaviour in decisions making and allocation of resources. देखिए बड़ा सिंपल सा पॉइंट होता है माइक्रो ECONOMICS के अंदर। अब यहां पर क्या होता है, मैं इस चीज को आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगा। माइक्रो बड़ा ही छोटा, जब आप किसी एक छोटी सी यूनिट का, एक छोटे से एरिया का, या कह सकते हैं कि एक छोटी सी एंटिटी की इकोनॉमिकल एक्टिविटीज को जज करते हैं। अब इसको एग्जांपल से हम समझते हैं। मान लेते हैं कि एक फैमिली है, इस फैमिली के अंदर बहुत सारे इकोनॉमिकल ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं। अब कैसे ट्रांजेक्शन हो रहे होंगे देख लेते हैं। ये जो फादर हैं, फादर के पास जब ये जॉब करते हैं तो इनके पास पैसा आ रहा है, that means इनके पास मनी क्या हो रही है, आ रही है। ये पैसा क्या कर रहे हैं, कमा रहे हैं, that means money का ट्रांजेक्शन हो रहा है। दूसरा, जब इनके पास पैसा आता है तो हो सकता है इन्होंने घर खरीदा है तो ये घर का क्या करते हैं, रेंट देते हैं, that means पैसा इनका जा रहा है। इसके बाद हम बात करते हैं कि इनकी वाइफ का हो सकता है कि कोई बिजनेस है, अगर बिजनेस है तो पैसा इनके पास क्या है, आ रहा है। बच्चे जो है वो स्कूल्स में पढ़ते हैं तो बच्चों की स्कूल की फीस क्या की जा रही है, पेमेंट की जा रही है। यहां पर इनके, इन्होंने कार भी परचेस कर रखी है तो कार की जो ईएमआई है, जो इनकी किश्त कट रही है कार की, जो ईएमआई पे इन्होंने कार ली होगी, कार की जो है वो ईएमआई भी जा रही है। अब देखिए यहां पर एक छोटे से घर के अंदर ही आपको ECONOMICS देखने को मिल रहा है, क्योंकि ECONOMICS क्या हो रहा है, मनी का ट्रांजेक्शन हो रहा है, मनी इधर से उधर जा रही है। तो यहां पर जब ऐसी छोटी छोटी यूनिट्स का, ऐसी छोटी छोटी एंटिटीज के अंदर जब भी हम इकोनॉमिकल कॉन्सेप्ट को देखते हैं, यहां पर हम बात करते हैं कि उनके बिहेवियर की बात करते हैं, कितना ट्रांजेक्शन हो रहा है, कितना ट्रांजेक्शन किया जा रहा है, खर्चे, एक्सपेंडिचर, जब इन छोटी छोटी यूनिट्स के जोड़ते हैं तो वो किसके अंदर आता है, माइक्रो ECONOMICS के अंदर आता है। ये बड़े स्मॉल पिक्चर के अंदर होते हैं। अब देखिए जैसे घर की जगह हमने क्या ले ली, एक फैक्ट्री ले ली है। फैक्ट्री के अंदर भी जितने इकोनॉमिकल ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं कि कितना पैसा मटेरियल को बनाने में लग रहा है, प्रोडक्शन में कितना पैसा लग रहा है, फिर कोई चीज सेल करी तो उसका सेल करने के बाद पैसा कितना आया है, ये सारी जब एक स्मॉल स्मॉल यूनिट्स का या एक यूनिट की हम स्टडी करते हैं, that means अब यहां पर हम किसकी स्टडी कर रहे हैं, सिर्फ इस घर की कर रहे हैं। यहां पर हम किसकी कर रहे हैं, सिर्फ इस हॉस्टल, सॉरी सिर्फ इस फैक्ट्री की कर रहे हैं कि इस फैक्ट्री के अंदर जो इकोनॉमिकल एक्टिविटीज हो रही है, ट्रांजेक्शंस हो रहे हैं मनी के, प्रोडक्शन हो रहा है, डेप्रिसिएशन लग रहा है, ये सारी की सारी चीजें आती है माइक्रो ECONOMICS के अंदर। जब आप एक छोटी सी यूनिट की बात करते हैं या एक सिंगल यूनिट की बात करते हैं, ये चीजें आती है बच्चों आपके माइक्रो ECONOMICS में। जिस पोर्शन को हमें पढ़ना होता है, जो एग्जामिनेशंस के अंदर पूछा जाता है, वो आपका होता है मैक्रो ECONOMICS. मैक्रो ECONOMICS के अंदर बेसिकली बिग पिक्चर की बात की जाती है, बड़ी पिक्चर के बारे में पूछते हैं, बड़े सिनेरियो के बारे में पूछते हैं। कैसे, चलिए डेफिनेशन से देखते हैं। Micro economics is the branch of economics that study the behaviour performance of an economy as a whole. जब आप क्या करते हो कि बहुत सारी पूरी एक एंटिटीज को या बहुत सारी छोटी छोटी यूनिट्स को मिला के एक बड़े कॉन्सेप्ट को समझना स्टार्ट करते हो, उसी को बेसिकली क्या कहा जाता है यहां पर, मैक्रो ECONOMICS। चलिए इसको भी एग्जांपल के थ्रू ही समझ लेते हैं। यहां पर लिखा है big picture study as a whole. अब देखिए क्या हो रहा है, मान लेते हैं पूरी दुनिया के अंदर इकोनॉमिकली जितनी भी एक्टिविटी चल रही है, कैसी एक्टिविटी चल रही है, अब पूरी दुनिया के अंदर फैक्ट्रीज भी होगी, पूरी दुनिया के अंदर फैमिलीज भी हो रही, पूरी दुनिया के अंदर ट्रांजेक्शन चल रहे होंगे। तो जब इस बिग पिक्चर के अंदर अब आप इकोनॉमिकल एक्टिविटीज को समझना स्टार्ट करते हो, जब इस बड़े सिनेरियो में समझते हो, अब यहां पर एक यूनिट नहीं रही है, यहां पर बहुत सारी यूनिट आ गई है। एक फैक्ट्री के इकोनॉमी के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, पूरी दुनिया की जितनी फैक्ट्रीज है उनकी ECONOMICS की बात कर रहे हैं, पूरी दुनिया में जितनी फैमिलीज है उनके अंदर जो भी इकोनॉमिकल ट्रांजेक्शन चल रहे हैं उसकी बात कर रहे हैं। तो ये जब आप बिग पिक्चर की बात करते हो उसी को कहा जाता है मैक्रो ECONOMICS। इसके अंदर पूरा का पूरा स्टडी एज अ होल, क्या पूरी दुनिया की या एक ही यूनिट के नहीं, बहुत सारे यूनिट को मिला के उसकी एज अ होल स्टडी करते हो। अब जैसे इंडिया की हम बात करें, जब भी हम हमारे देश की इकोनॉमी की बात करते हैं तो हम क्या सोचते हैं, अनएम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं। देखिए लिखा होगा यहां पर अनएम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं, ग्रोथ रेट की बात करते हैं कि हमारी इकोनॉमी कितनी ग्रो करी है। हम बात करते हैं यहां पर किसकी, जीडीपी की बात करते हैं, इन्फ्लेशन की बात करते हैं, महंगाई की बात करते हैं। तो बेसिकली देखिए जब भी आप इकोनॉमी को एज अ होल ट्रीट करते हैं, आप पूरी एक बहुत बड़ी कंट्री की, पूरी दुनिया की या बहुत सारी यूनिट्स को मिला के इकोनॉमी को समझना स्टार्ट कर देते हैं, बेसिकली वही आपका क्या कहलाता है बच्चों, मैक्रो ECONOMICS। आपके एग्जाम्स के अंदर आपसे मैक्रो ECONOMICS पूछा जाता है। जैसे देखिए यहां पर क्या क्या देख रहे हैं हम, अनएम्प्लॉयमेंट की बात कर रहे हैं, जीडीपी देख रहे हैं, पॉवर्टी देख रहे हैं, इन्फ्लेशन देख रहे हैं, NATIONAL INCOME देख रहे हैं। ये सारे कॉन्सेप्ट जब एक साथ जुड़ जाते हैं एज अ होल आप किसी चीज की स्टडी कर रहे हैं, इकोनॉमिकल ट्रांजेक्शंस की, ECONOMICS की, वो ECONOMICS हमारा होता है मैक्रो ECONOMICS। और एग्जामिनेशन के हिसाब से आपको मैक्रो ECONOMICS ही पढ़ना है बच्चों। चलिए I hope आपको एक कॉन्सेप्ट माइक्रो ECONOMICS और मैक्रो ECONOMICS का समझ में आया होगा। नेक्स्ट पॉइंट की बात की जाए जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये होता है सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी। किसी भी इकोनॉमी को चलाने के लिए देश के अंदर जो इकोनॉमी होती है वो किन्हीं तीन सेक्टर्स की या कुछ सेक्टर्स की वजह से चलती है। अब यहां पर हमारी इकोनॉमी के मेजरली तीन सेक्टर्स होते हैं। आपने आपके प्रीवियस एग्जाम्स के अंदर भी, आपने अपनी क्लास के अंदर भी पढ़ा होगा कि मेजरली ECONOMICS के अंदर हमारे तीन सेक्टर होते हैं। पहला सेक्टर है हमारा प्राइमरी सेक्टर, दूसरा है सेकेंडरी सेक्टर जिसे इंडस्ट्रियल सेक्टर के नाम से भी जाना जाता है, और तीसरा होता है आपका टर्सरी सेक्टर जिसे सर्विस सेक्टर के नाम से भी जाना जाता है। इस चैप्टर को, इस लॉजिक को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारी इकोनॉमी पहले की अगर मैं बात करूं तो वो प्राइमरी सेक्टर के ऊपर ज्यादा डिपेंडेंट थी, प्राइमरी इकोनॉमी कही जाती थी। आज की बात अगर मैं करूं तो इंडियन इकोनॉमी हमारी टर्सरी सेक्टर इकोनॉमी या सर्विस सेक्टर इकोनॉमी बन चुकी है। चलिए इन सारे सेक्टर्स को समझ लेते हैं। सेक्टर का बेसिकली मतलब ये है कि किन किन एरिया से ये ट्रांजेक्शन्स होते हैं, किन किन एरिया से प्रोडक्शन हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। चलिए इन सेक्टर्स को प्रॉपरली एक सीक्वेंस के अंदर समझना हम स्टार्ट करते हैं कि ये कहना क्या चाहते हैं। पहले सेक्टर की बात करें बच्चों तो ये होता है हमारा प्राइमरी सेक्टर। प्राइमरी का क्या मतलब होता है?
पहला, ये इसमें आपको सिर्फ एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट ध्यान रखना है। देखिए मैंने पहले ही कहा है ये मगअप करने वाली चीज नहीं ECONOMICS, यहां पर आपको सिर्फ फैक्चुअल चीजों को या कॉन्सेप्ट्स को ध्यान रखना है। आपने अगर कॉन्सेप्ट को समझ लिया तो ECONOMICS आपके लिए बड़ा आसान हो जाता है। आप देखिए डेफिनेशन को पढ़िए, यहां पर प्राइमरी सेक्टर क्या कहता है, activities are undertaken by directly using the natural resources. जितने भी हमारे नेचुरल रिसोर्सेस होते हैं उनको लेके जितनी भी एक्टिविटीज की जा रही है, नेचुरल रिसोर्सेस क्या है हमारे, हवा, पानी, आग, माइनिंग। माइनिंग क्या है, जमीन। तो इसके अंदर जितनी भी एक्टिविटी होती है वो सारी की सारी प्राइमरी सेक्टर के अंदर आ जाती है। जैसे यहां पर हम बात कर रहे हैं एग्रीकल्चर, अब एग्रीकल्चर आप किसके अंदर करते हो, जमीन के अंदर करते हो। माइनिंग भी किससे अंदर कर रहे हो, जमीन से ही कर रहे हो, नेचुरल रिसोर्सेस का यूज हो रहा है। फिशिंग की बात कर रहे हैं, फिशिंग के अंदर क्या है, जो फिशेस आपको मिल रही है वो क्या है, वो भी नेचुरल रिसोर्सेस है, हमने थोड़ी ना बनाई है फिश। इसके बाद बात करें फॉरेस्ट्री, फॉरेस्ट्री भी नेचुरल रिसोर्स ही होता है। यहां पर हम बात करें डेयरी, तो ये सारे जो पॉइंट्स होते हैं जब भी इकोनॉमिकल एक्टिविटीज इन सारे एरियाज के अंदर की जाती है जो कि नेचुरल रिसोर्सेस हैं, नेचुरली हैं, तो यहां पर इस सेक्टर को क्या कहा जाता है, प्राइमरी सेक्टर कहा जाता है। जैसे आप जमीन से लोहा निकाल रहे हो, आयरन निकाल रहे हो, तो आयरन कहां से निकाल रहे हो, जमीन से निकाल रहे हो, नेचुरली वो चीज मिला है। तो हमारा प्राइमरी सेक्टर जो है इसीलिए इसको नेचुरल सेक्टर के नाम से भी जाना जाता है। अब देखिए यहां पर लिखा है कि इस सेक्टर के अंदर जो लोग काम करते हैं, बेसिकली प्राइमरी सेक्टर के अंदर काम करने वाले वर्कर्स को रेड कॉलर वर्कर्स कहा जाता है। ये पॉइंट याद रखिएगा, इन्हें रेड कॉलर वर्कर्स इसलिए कहा जाता है बिकॉज ये काम जो है वो आउटसाइड करते हैं, ये बाहर काम करते हैं। फिशिंग कर रहे हैं तो बाहर से फिश निकाल रहे हैं, माइनिंग कर रहे हैं तो बाहर काम करके जमीन से चीजें निकाल रहे हैं। यहां पर अगर बात की जाए कि अगर एग्रीकल्चर कर रहे हैं तो खेतों में काम कर रहे हैं, तो इनके आउटडोर वर्किंग के नेचर के कारण इस सेक्टर में काम करने वाले लोगों को क्या कहा जाता है बच्चों, रेड कॉलर वर्कर्स कहा जाता है। इसको और थोड़ा सा एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, जैसे एग्रीकल्चर कर रहे हैं, अब एग्रीकल्चर कहां पर कर रहे हैं, जमीन के अंदर कर रहे हैं, तो नेचुरल रिसोर्सेस के थ्रू यहां पर मनी का ट्रांजेक्शन होगा, तो ये भी किसके अंदर आ जाएगा, हमारा प्राइमरी सेक्टर में आ जाएगा। ये माइनिंग की जा रही है कि जमीन से आप क्या निकाल रहे हो, यहां पर जमीन से आप लोहा निकाल रहे हो, आप अगर एल्यूमिनियम निकाल रहे हो, जो भी चीजें आप निकाल रहे हो जमीन से, ये सेक्टर भी किसके अंदर आ जाएगा फिर ऑब्वियसली चीज अगर हम बात करें तो ये भी प्राइमरी सेक्टर के अंदर आता है। तीसरी अगर हम यहां पर बात करें कि देखिए फिशिंग की बात की जा रही है, फिशेस मछलियां नेचुरल रिसोर्सेज से मिल रही है, समुद्र से ले रहे हो आप, वाटर का यूज कर रहे हो, तो नेचुरल रिसोर्सेज के थ्रू जितनी भी एक्टिविटीज आप करते हो वो पूरा सेक्टर जो कि नेचुरल रिसोर्सेज पे डिपेंड है, वो सेक्टर क्या कहलाता है आपका, प्राइमरी सेक्टर कहलाता है, फर्स्ट सेक्टर कहलाता है। इसे नेचुरल सेक्टर भी कहा जाता है। और इसके अंदर काम करने वाले लोगों को बेसिकली क्या कहते हैं, रेड कॉलर वर्कर्स कहा जाता है। देखिए नॉर्मली ये माना जाता है कि जिन कंट्रीज के अंदर प्राइमरी सेक्टर के ऊपर डिपेंडेंसी ज्यादा हो जाती है उनके डेवलप होने के चांसेस थोड़े से कम होते हैं बच्चों, ये याद रखिएगा। जैसे अगर हम बात करें, भारत भी पहले प्राइमरी सेक्टर के ऊपर ज्यादा डिपेंडेंट था, हमारा देश खुद प्राइमरी सेक्टर के ऊपर डिपेंडेंट था, एग्रीकल्चर हमारा मेन ऑक्यूपेशन था। तो प्राइमरी सेक्टर के ऊपर जब एग्रीकल्चर हमारा मेन ऑक्यूपेशन था तो हम बहुत टाइम तक उस पर डिपेंड नहीं रह सकते थे। ऐसे दूसरी कंट्रीज की मैं बात करूं, अफ्रीका, अफ्रीका के अंदर अबाउंडेंट फॉर्म के अंदर नेचुरल मटेरियल्स हैं, नेचुरल मिनरल्स हैं, वहां पर खनिज हैं, वहां पर बहुत सारी चीजें मिलती, हीरा है, तांबा है, सोना है, चांदी है, सारी चीजें नेचुरली मिलती। बट क्या अफ्रीका आज बहुत अमीर है? नहीं, वो अमीर नहीं है। क्यों? क्योंकि उनके पास दूसरे उस नेचुरल मटेरियल्स को या उन मिनरल्स को निकालने के लिए उनके पास कोई रिसोर्सेस ही नहीं है। तो दूसरी कंट्रीज अब अफ्रीका में जाती है और वो मिनरल्स निकाल के लाती है, है ना, लीज पे दे देते हैं वो लोग। क्या करते हैं कि पांच साल छह साल के लीज के ऊपर जमीनें दे दी जाती है, वहां से दूसरी कंट्रीज क्या करती है, वो सारे मिनरल्स को निकाल के ले आती है। तो यहां पर मैं कहने के लिए यही बता रहा हूं आपको कि जो नेचुरल रिसोर्सेस होते हैं वो कभी ना कभी खत्म हो जाते हैं। तो किसी भी कंट्री की जब डिपेंडेंसी या इकोनॉमी की डिपेंडेंसी अगर प्राइमरी सेक्टर पे ज्यादा हो जाती है तो वहां पर उस कंट्री को डेवलप होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल हमारा देश ही है कि हमारा देश जब एग्रीकल्चर पे ज्यादा डिपेंडेंट था, यहां पर मैं बात कर रहा हूं एलपीजी रिफॉर्म्स के पहले की, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन 1991 के अंदर जो एलपीजी रिफॉर्म्स हुए थे, मैं उसके पहले की बात कर रहा हूं। तब यहां पर देश के अंदर हमारी इकोनॉमी इतनी ज्यादा ग्रो नहीं कर पा रही थी। बट अगर आप पिछले 15 साल या 20 साल के अंदर देखें तो हमारी इकोनॉमी के अंदर एक ड्रास्टिकली मेजर चेंज हुआ है जो बहुत ज्यादा ग्रो कर गई। चलिए बच्चों, आई होप आपको प्राइमरी सेक्टर समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट सेक्टर देखते हैं। नेक्स्ट सेक्टर होता है सेकेंडरी सेक्टर। अब ये सेकेंडरी सेक्टर किस पे डिपेंड करता है? सेकेंडरी सेक्टर डिपेंड करता है प्राइमरी सेक्टर के ऊपर। अब इसका सिंपल सा एग्जांपल मैं बताता हूं, वही कार वाला। कार बनाने के लिए हमको जरूरत थी लोहे की। लोहा हमने कहां से निकाला? जमीन से निकाला, माइनिंग करा। जब जमीन से उसको निकाल लिया तो ये कौन से सेक्टर में आ गया? प्राइमरी सेक्टर में। जो लोग उसे जमीन से निकाल रहे थे उनके जॉब को हमने क्या बोल दिया? रेड कॉलर जॉब कह दिया। अब वो लोहा जमीन से निकल के, अब लोहा बहुत सारा हो गया, आयरन निकाल लिया, अब उसको आप कहां भेजते हो? फैक्ट्रीज के अंदर भेजते हो, इंडस्ट्री के अंदर भेजते हो, जहां पर वो लोहा एक फिनिश्ड गुड्स के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। वो फिनिश्ड गुड्स क्या होता है? आपका व्हीकल होता है, आपकी कार होती है। तो ये ऐसा सेक्टर होता है जहां पर प्राइमरी सेक्टर से मिलने वाले नेचुरल रिसोर्सेस को फिनिश्ड गुड्स के अंदर या फिनिश्ड प्रोडक्ट्स के अंदर चेंज कर लिया जाता है। देखिए यही चीज लिखी यहां पर, it includes the industries where finished products are made from natural materials produced in the primary sector. Next point की बात करें कि जितनी भी इंडस्ट्रीज होती है, जितनी भी फैक्ट्रीज होती है जो कि नेचुरल रिसोर्सेज से या किसी भी मटेरियल से फिनिश्ड गुड्स तैयार कर रहे हैं, जैसे यहां पर हम बात करें स्टील का प्रोडक्शन कर रहे हैं। अब स्टील का जब प्रोडक्शन किया जाता है, उसके सरिये बनाए जा रहे हैं, तो स्टील तो रॉ फॉर्म के अंदर, स्टील तो ऑब्वियसली वो जमीन से नहीं निकल रहा है, उसके अंदर दो तीन मटेरियल मिला के फिर स्टील के अंदर उसको कन्वर्ट किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए जब स्टील फैक्ट्री की हम बात कर रहे हैं कि स्टील के सरिये बनाए जा रहे हैं, वो भी हमारे सेकेंडरी सेक्टर के अंदर आता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें केमिकल्स जब आप बना रहे हो, वो भी सेकेंडरी सेक्टर के अंदर आता है। प्लास्टिक बना रहे हो, कार्स बना रहे हो, ये सारी की सारी चीजें जो है वो सेकेंडरी सेक्टर में आती है। दैट मीन्स अगर मैं सिंपल से वर्ड्स के अंदर बात करूं तो प्राइमरी सेक्टर से जो आपने रॉ मटेरियल निकाला था उसको जब आप किसी फिनिश गुड्स में तैयार कर देते हो, अब वो फिनिश गुड्स कार भी हो सकता है, कोई केमिकल भी हो सकता है, कोई सरिया भी हो सकता है स्टील का, तो ये सारा काम जिस सेक्टर के अंदर होता है, जो कि कहां होता है, इंडस्ट्रीज के अंदर ही होता है, उस सेक्टर को क्या कहा जाता है बच्चों, सेकेंडरी सेक्टर यहां पर कहा जाता है। और दैट्स वाई इस सेक्टर को इंडस्ट्रियल सेक्टर के नाम से भी जाना जाता है। तो प्राइमरी सेक्टर को नेचुरल सेक्टर या नेचुरल रिसोर्सेज सेक्टर के नाम से जाना जाता है, और सेकेंडरी सेक्टर की बात करें तो इसे इंडस्ट्रियल सेक्टर के नाम से भी जाना जाता है। बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। अब यहां पर जो वर्कर्स काम करते हैं सेकेंडरी सेक्टर के अंदर, उन वर्कर्स को ब्लू कॉलर वर्कर्स कहा जाता है। इस पॉइंट को आपको याद रखना है। जो मील मजदूर हैं या मील्स के अंदर काम कर रहे हैं, ये सारे जो वर्कर्स होते हैं, इनका जो जॉब है वो ब्लू कॉलर वर्कर माना जाता है। इस पॉइंट को याद रखिएगा, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर। देखिए एग्जाम्पल है यहाँ पर, ये फैक्ट्री है, यहाँ पर फैक्ट्री के अंदर कुछ नया प्रोडक्शन किया जा रहा है। फैक्ट्रीज के थ्रू आप बहुत सारी, अब देखिए कार बना रहे हैं आप, आपने क्या करा, कपड़े से कपड़े बनाए जा रहे हैं, यहाँ पर बहुत सारे मटेरियल्स बना रहे हैं, तो ये किसमें कन्वर्ट होके बना रहे हैं, फिनिश गुड्स में कन्वर्ट हो गया रॉ मटेरियल। तो ये सेक्टर जो है वो सेकेंडरी सेक्टर के नाम से जाना जाता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर आता है जो कि इंडियन इकोनॉमी का भी सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, हमारी जीडीपी के अंदर भी सबसे बड़ा रोल प्ले करता है हमारा टर्सरी सेक्टर, जिसे सर्विस सेक्टर कहा जाता है। जैसे कि अभी हमने बात करी थी गुड्स एंड सर्विसेज की, आपको याद हो रहा होगा गुड्स एंड सर्विसेज। आप किसी पर्सन को जब अपनी सर्विसेज देते हो, आप उसको कोई सामान नहीं दे रहे हो, तो वो सर्विस था। ऐसे ही इंडिया के अंदर भी इकोनॉमी जो चलती है वो सर्विस सेक्टर के अकॉर्डिंग ज्यादा चलती है। जैसे अगर मैं यहां पर बात करूं, this sector's activity help in the development of the primary and secondary sector. इस सेक्टर के अंदर जितनी भी एक्टिविटी की जाती है, जो जो भी की जाती है, उससे प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर को डेवलप होने में हेल्प मिलती है। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू भी हम इसकी बात करेंगे, बट यहां पर लिखा है by itself economic activities in the tertiary sector not producing a good but they are an aid and support of the production. जैसे कि जब हम सर्विसेज को समझ रहे थे तो मैंने आपको बताया था सर्विसेज के अंदर कोई नया गुड्स प्रोड्यूस नहीं होता है, वैसे ही सर्विस सेक्टर के अंदर कोई नई चीज प्रोड्यूस नहीं हो रही है, आप सिर्फ अपनी सर्विसेज देते हैं, अपनी सुविधाएं देते हैं। अब जैसे इसका एग्जांपल देखा जाए कि सर्विस सेक्टर के अंदर अगर हम बात करें तो क्या-क्या आ जाता है, बैंकिंग आ जाता है, इंश्योरेंस आ जाता है, ट्रेड आ जाता है, कम्युनिकेशंस आ जाता है, आईटी सेक्टर एक बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्टर है। अब देखिए इन सेक्टर में जब लोग काम करते हैं, अब बैंकिंग के अंदर क्या काम कर रहे हैं आप लोग? बैंकिंग सेक्टर कोई चीज प्रोड्यूस थोड़ी ना कर रहा है, बैंक जो है वो कोई मटेरियल थोड़ी ना बना रहे हैं, बैंक सिर्फ एक सुविधा देते हैं कस्टमर्स को। क्या सुविधा दे रहे हैं कि आप अपने अमाउंट को जमा कर सकते हैं, डिपॉजिट को निकाल सकते हैं। आपको इस सुविधा के लिए क्या देने होते हैं, बैंक को पैसे देने होते हैं कई बार। तो यहाँ कई बार बैंक आपको इंटरेस्ट देता है, आप ज्यादा मनी जमा करते हो तो लोन प्रोवाइड करता है। तो यहां पर बैंक कोई चीज प्रोड्यूस नहीं कर रहा है, वो आपको क्या दे रहा है, सर्विस दे रहा है। वैसे ही इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर क्या होता है, आप जब इंश्योरेंस परचेस करते हो तो ऐसा नहीं कि आपने इंश्योरेंस के पांच हजार रुपए का इंश्योरेंस खरीदा तो इंश्योरेंस कंपनी ने आपको एक पैकेट पहुंचा दिया, बोले ये इंश्योरेंस है। ऐसा नहीं होता है ना। इंश्योरेंस का क्या मतलब होता है, वो आपको एक सुविधा दे रहा है कि अगर आपका एक्सीडेंट होता है या कभी गलती से आपकी आकस्मिक मृत्यु हो जाती है, डेथ हो जाती है, उस कंडीशन के अंदर आपके परिवार को पैसा दिया जाएगा, मेडिकल एक्सपेंसेस उठाए जाएंगे। ऐसे ही आईटी सेक्टर के अंदर क्या होता है, आईटी सेक्टर के अंदर जो लोग काम करते हैं वो कोई नई चीज प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, एक सुविधा दे रहे हैं। सेम चीज कम्युनिकेशन के अंदर होती है। जैसे हमने देखा था कि आपने कोई सिम परचेस करी है, उसका जब आप रिचार्ज करवाते हैं तो यहां पर आप क्या कर रहे हो, कोई चीज नहीं आपको नहीं मिलती। वैसे ही यहां पर जो मनी प्रोड्यूस होती है टर्सरी सेक्टर के अंदर, उससे थ्रू कोई नई चीज बनती नहीं है, ये प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर को हेल्प करने के लिए बनाया जाता है। और आज सर्विस सेक्टर जो है हमारी इंडियन इकोनॉमी के अंदर सबसे ज्यादा रोल या सबसे मेजर पार्ट जो सेक्टर प्ले करता है वो हमारा सर्विस सेक्टर ही है बच्चों। नेक्स्ट अगर बात की जाए जो बड़े इंपॉर्टेंट है कि इस सेक्टर में काम करने वाले लोगों, लोगों को कहा जाता है white collar jobs. That means पहले मैं क्या था, red collar job, primary sector में काम करने वाले लोगों का जो जॉब है उसे रेड कॉलर जॉब कहा जाता था। सेकेंडरी सेक्टर के अंदर ब्लू कॉलर जॉब कहा जाता था। और अगर मैं टर्सरी सेक्टर की बात करूं तो यहां पर काम करने वाले लोगों को क्या कहा जाता है, व्हाइट कॉलर जॉब। आपने सुना होगा ये नाम कि हमेशा सफेद कॉलर वाला जॉब करना चाहिए, व्हाइट कॉलर वाला जॉब करना चाहिए। दैट मींस नॉर्मली जॉब कौन सा होता है, आपको फील्ड वर्क नहीं करना होता, ये डेस्क जॉब काइंड ऑफ के जॉब्स होते हैं यहाँ पर, जिसमें आप सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। चलिए नेक्स्ट अगर पॉइंट की बात की जाए, यहाँ पर जैसे हमारे आईटी इंडस्ट्री है, सॉफ्टवेयर्स हैं, एप्स होते हैं, वो सारे इसके अंदर आ जाते हैं। बैंकिंग सर्विसेज जो है वो भी हमारी टर्सरी सेक्टर के अंदर आते हैं। चलिए तो ये सारे सेक्टर्स हमने इकोनॉमी के समझ लिए। अब समझते हैं टाइप्स ऑफ इकोनॉमी जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए मेजरली ऐसे तो बहुत सारी टाइप की इकोनॉमी होती है, बट आज हमारी क्लास में या जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो मेजरली तीन तरह की इकोनॉमी है। पहली होती है आपकी बच्चों कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, दूसरी होती है आपकी सोशलिस्ट इकोनॉमी और तीसरी आपकी होती है मिक्स्ड इकोनॉमी। अगर मैं बात करूं यहां पर इंडिया जिस इकोनॉमी को फॉलो करता है वो होता है मिक्स्ड इकोनॉमी। इंडिया के अंदर जो इकोनॉमी चल रही है आज, जिस इकोनॉमी को हम फॉलो करते हैं, हमारा देश फॉलो करता है, वो हमारी मिक्स्ड इकोनॉमी है। अब देखिए एक एक इकोनॉमी को समझते हैं कि बेसिकली ये तीनों इकोनॉमिक्स हैं क्या।
पहली है बच्चों capitalist economy. Capitalist economy is referred to as the economic system where the factors of production such as capital goods, labor, natural resources and entrepreneurships are controlled and regulated by private businesses. देखिए नाम से ही समझ में आ रहा है यहां पर कैपिटलिस्ट, ऐसी इकोनॉमी, देश के अंदर की ऐसी अर्थव्यवस्था जब इकोनॉमी के सारे फैक्टर्स को कि कितना लेबर आएगा, कितनी चीज प्रोड्यूस करनी है, कौन सी चीज प्रोड्यूस करनी है, कौन सा रूल बनाना है, कौन सा रेगुलेशंस बनाना है, किस चीज का स्टैंडर्ड या किस चीज को किस तरीके से बनाया जाना है, ये सारी चीजें डिसाइड कौन करता है? कैपिटलिस्ट डिसाइड करते हैं। कैपिटलिस्ट, कैपिटलिस्ट को हिंदी में कहा जाता है पूंजीवादी, जिसे और भी अगर मैं आसान शब्दों में कहूं तो इन्हें कहा जाता है उद्योगपति, और इंग्लिश में बात करें तो इन्हें इंडस्ट्रियलिस्ट कहा जाता है। जब देश की इकोनॉमी या किसी पूरी कंट्री की इकोनॉमी कैपिटलिस्ट के हाथ में चली जाती है या इंडस्ट्रियलिस्ट के हाथ में चली जाती है और वही डिसाइड करते हैं कि क्या बनेगा, कितना बनेगा, किस तरीके से बनेगा, सारे जो फैक्टर्स जब वही कंट्रोल करना स्टार्ट कर देते हैं तो उस कंट्री की इकोनॉमी को क्या कहा जाता है बच्चों? कैपिटलिस्ट इकोनॉमी कहा जाता है। ये इकोनॉमी का एक टाइप होता है। यहां पर अगर हम बात करें कि जितने भी फैक्टर्स होते हैं मार्केट के, वो डिमांड एंड सप्लाई पे डिसाइड करते हैं। अब ये डिमांड एंड सप्लाई क्या होता है इसको समझ लेते हैं। देखिए सिंपल सी चीज होती है, किसी चीज का प्राइस बढ़ता या कम होता है किस चीज से? डिमांड से बढ़ता है और सप्लाई से उसे एडजस्ट किया जाता है। अब एक सिंपल से पॉइंट की अगर मैं बात करूं, मान लेते हैं कि किसी फैक्ट्री ने एक नया फोन लॉन्च किया है इंडियन मार्केट के अंदर। फोन की कीमत शुरुआत में कितनी थी? टेन थाउजेंड रुपीज थी, ये मान लेते हैं। जिस दिन ये फोन लॉन्च हुआ, ये फोन की बिक्री बहुत ज्यादा बढ़ गई, बहुत ज्यादा बढ़ गई, मार्केट से फोन ही खत्म हो गए सारे, इतने सारे लोगों ने परचेस करे। अब जिनके पास वो फोन बच गए हैं वो फोन किसमें बेचेंगे? वो ज्यादा कीमत पे बेचेंगे। अब ज्यादा कीमत क्या हो जाएगी कि दस हजार का फोन वो सेल करेंगे आपको फिफ्टीन थाउजेंड के अंदर। क्यों? क्योंकि डिमांड और सप्लाई, डिमांड क्या है ज्यादा है और सप्लाई क्या है यहाँ पे कम है, तो प्राइस क्या हो गया यहाँ पर बच्चों बढ़ गया कि टेन थाउजेंड की चीज जो है फिफ्टीन थाउजेंड में आ गई। अब ऐसा ही दूसरा सिनेरियो ले लेते हैं हम। दूसरे सिनेरियो में क्या होगा, मान लेते हैं कि फोन लॉन्च किया था पंद्रह हजार रुपए का, जैसे ही लॉन्च किया मार्केट में किसी ने उसको परचेस ही नहीं किया। अब कंपनी क्या करेगी, जब मार्केट में परचेस नहीं किया तो उसके प्राइस को क्या कर देगी, कम कर देगी, टेन थाउजेंड कर देगी। तो ये डिमांड एंड सप्लाई का रूल जो है वो economics में हमेशा चलता है। आप आज इंडियन इकोनॉमी के अंदर भी देखिएगा, जिस चीज की डिमांड ज्यादा है और सप्लाई कम है उसके प्राइसेस ऑटोमेटिकली क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। जिस चीज की सप्लाई ज्यादा है और डिमांड कम है उसके प्राइसेस क्या हो जाते हैं, ऑटोमेटिकली कम हो जाते हैं। तो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के अंदर यहां पर गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस काम नहीं करते हैं, सिर्फ एक ही फैक्टर काम करता है, वो है डिमांड एंड सप्लाई का। ये याद रखिएगा, वो हमारे इंडियन इकोनॉमी के अंदर भी डिमांड एंड सप्लाई का फैक्टर काम करता है, बट ऐसा नहीं होता है कि वो दस हजार का फोन जो है वो पचास हजार में ही बेचना चालू कर देंगे। नहीं, सरकार के रूल्स हैं, सरकार की गाइडलाइंस हैं, आपको गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग काम करना पड़ता है। बट कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में ऐसा कोई गाइडलाइंस होती ही नहीं है, क्योंकि यहां पर गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस बहुत ही कम होता है, बहुत ही लिमिटेड होता है। दैट्स वाई इस तरह की इकोनॉमी को या कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को क्या कहा जाता है? फ्री मार्केट इकोनॉमी के नाम से भी जाना जाता है, या इसे मार्केट इकोनॉमी भी कहा जाता है। याद रखिएगा, यूएसए के अंदर, जापान के अंदर, जर्मनी के अंदर इस तरह की इकोनॉमीज को फॉलो किया जाता था। अभी नहीं किया जाता है, अभी भी वहां पर कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है, बट कैपिटलिस्ट इकोनॉमी का इतना रिजिड फॉर्म नहीं है, इतना कठोर फॉर्म नहीं है। आजकल इन कंट्रीज के अंदर भी सरकार का थोड़ा सा कंट्रोल हो गया, सरकार का इंटरफेरेंस हो गया। आई होप आपको कैपिटलिस्ट इकोनॉमी यहां पर समझ में आई होगी। अब दूसरी इकोनॉमी की अगर हम बात करें बच्चों, तो ये होती है हमारी सोशलिस्ट इकोनॉमी। यहां पर कैपिटलिस्ट का पूरा उल्टा हो जाता है कि जितने भी मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है कि क्या बनेगा, कौन सी चीज प्रोड्यूस होगी, किसकी फैक्ट्रीज होगी, किसकी कंपनीज होगी, ये सब के सब डिसाइड कौन करती है? सरकार डिसाइड करेगी, गवर्नमेंट डिसाइड करेगी। यहां पर प्राइवेट प्रॉपर्टी और प्राइवेट ऑनरशिप भी आप नहीं रख सकते हैं। इसका मतलब है कि ऐसी कंट्री जहां पर फैक्ट्री किसी चीज की है, वो फैक्ट्री भी किसकी होगी? सरकार की होगी। आप यहाँ में फैक्ट्री नहीं खोल सकते कि अगर फोन भी मिल रहा है मार्केट में तो वो सरकार की कंपनी का ही है, वो पब्लिक कंपनी का है, वो प्राइवेट कंपनी का फोन नहीं है। दैट मीन्स मार्केट के जितने भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं कि कितना प्रोड्यूस करना है, कौन सी चीज प्रोड्यूस करना है, कितनी अमाउंट में प्रोड्यूस करना है, उसकी क्वालिटी क्या होनी चाहिए, वो सारा का सारा डिसाइड कौन करता है? गवर्नमेंट डिसाइड करती है। तो ऐसी इकोनॉमी जिसको पूरी तरीके से कंट्रोल कोई देश करता है, बेसिकली कहा जाए कि गवर्नमेंट करती है, उसी को क्या कहा जाता है बच्चों? सोशलिस्ट इकोनॉमी कहा जाता है। यहां पर अगर बात की जाए कि जितने भी डिस्ट्रीब्यूशन है कि कितना प्रोडक्शन किया जाएगा, किस किस को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, यहां पर गवर्नमेंट ही वो सारे डिसीजन लेती है, सरकार ही डिसाइड करेगी कि मार्केट में क्या चीज होगी। प्राइवेट कंपनी तो हो नहीं सकती, प्राइवेट ऑनर भी हो ही नहीं सकते हैं। तो जो भी मार्केट में चीजें बिक रही हैं वो सारी की सारी डिसाइड कौन कर रहा है कि कितने की बिकेगी, कौन सी बिकेगी, ये सब डिसाइड करती है यहां पर गवर्नमेंट। ऐसी इकोनॉमी होती है बच्चे सोशलिस्ट इकोनॉमी। और यहां पर price are determined by the central planning authority. इसके पहले क्या हो रहा था कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में? प्राइस कौन डिसाइड कर रहा था? डिमांड और सप्लाई, कि डिमांड बढ़ी तो प्राइस क्या हो गया, बढ़ गए। यहां पर ऐसा नहीं होगा। यहां पर क्या होता है कि जो सरकार ने डिसाइड कर दिया कि इस चीज का प्राइस दस रुपए है, तो चाहे उसकी डिमांड कितनी भी बढ़ जाए उसका प्राइस टेन रुपीज ही होता है। अब होता है हमारे देश में भी, हमारे यहां भी थोड़ा बहुत तो ये फॉलो करते हैं ना, बिकॉज हमारे देश के अंदर मिक्स्ड इकोनॉमी है। क्या मिक्स्ड कैसी? कैपिटलिस्ट का भी कुछ पार्ट है वहां पर और सोशलिस्ट का भी है। अगर पार्ले जी का पैकेट दस रुपए का है तो ऐसा नहीं होगा कि मार्केट के अंदर पार्ले जी के पैकेट की डिमांड बढ़ गई है तो दुकानदार उसको पचास रुपए में बेच रहा है। अगर वो बेच रहा है तो ये इनलीगल है। अगर कोविड के टाइम किसी ने ज्यादा पैसे के अंदर चीजों को बेचा है तो वो इनलीगल माना जाता है। आप एमआरपी से ज्यादा के प्राइस पे कोई चीज बेच नहीं सकते। तो यहां पर बेसिकली हम अगर हमारे टॉपिक के ऊपर आ जाएं तो सोशलिस्ट इकोनॉमी के अंदर बेसिकली क्या होता है कि जो प्राइसेस डिसाइड कर रही है वो एक सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी ही करती है। अब किस कंट्री के अंदर फॉलो की जा रही है?
इनका तो नाम आपको याद ही होगा, नॉर्थ कोरिया, किम जोंग। अगर बात की जाए जैसे वहां पर डिक्टेटरशिप चलती है तो वहां पर कौन सी फैक्ट्री होगी, किसकी फैक्ट्री है, फैक्ट्री में क्या बनेगा, किस चीज का प्राइस कितना है, कितने प्राइस पे मार्केट में जाएगा, ये सब डिसाइड कौन करती है? ये गवर्नमेंट डिसाइड करती है। दुनिया के दूसरे देशों में ये कॉन्सेप्ट पहले चलता था, अब नहीं चलता है, बिकॉज ये बहुत रिजिड, बहुत कठोर कॉन्सेप्ट माना जाता है। और कहीं ना कहीं ये माना जाता है कि चाइना आज भी इस चीज को पार्शली फॉलो कर रहा है। आज भी सोशलिज्म को, या कह सकते हैं कि सोशलिस्ट इकोनॉमी को पार्शली फॉलो करता है। आज भी कहीं ना कहीं चाइना जो है वो कंट्रोल करता है अपनी इकोनॉमी को। रशिया का भी नाम यहां पर आता है कि रशिया भी इस तरीके से अपनी इकोनॉमी को कंट्रोल करता है, बहुत ज्यादा इंटरफेयर करता है वहां पर कि कंपनीज तो वहां पर प्राइवेट ओनर के नाम पे, बट चला कौन रहा है उसको? रशियन गवर्नमेंट चला रही है। और चाइना में भी सेम चीज होती है कि कंपनी तो दूसरों के नाम पे, बट चला कौन रहा है? चाइनीज गवर्नमेंट चला रही है। तो मार्केट को ज्यादा कंट्रोल करने का ट्राई करते हैं। अब तीसरा टाइप आता है जो कि सबसे अच्छा टाइप माना जाता है, या कह सकते हैं कि एक बड़ा इफेक्टिव वे है इकोनॉमी का, जिसको हम इंडिया में फॉलो करते हैं, वो होता है मिक्स्ड इकोनॉमी। मिक्स्ड इकोनॉमी में क्या होता है कि आप ऐसा सिस्टम फॉलो करते हैं जिसमें थोड़े से कॉन्सेप्ट आप कैपिटलिज्म के ले लेते हो, थोड़े से कॉन्सेप्ट आप सोशलिज्म के ले लेते हो। अब जैसे इंडिया के अंदर बात की जाए तो हमारे यहां पर प्राइवेट कंपनीज भी होती है, कैपिटलिस्ट भी है, इंडस्ट्रियलिस्ट भी, और सरकारी कंपनी भी है। कैसे? अब जैसे मैं बात करूं एयरटेल, जियो, ये कौन सी कंपनी है? प्राइवेट कंपनी है टेलीकम्युनिकेशंस की। सरकारी कंपनी कौन सी होगी? बीएसएनएल होगी। तो इस तरीके से देखिए क्या चीजें हो रही हैं। अगर इंश्योरेंस सेक्टर की बात करूं तो एलआईसी हमारा कौन सा हो गया है? एलआईसी का जो इंश्योरेंस मिलता है आपको वो सरकारी कंपनी एलआईसी। इसके अलावा आप एचडीएफसी का इंश्योरेंस भी खरीद सकते हैं। एचडीएफसी कौन सी? प्राइवेट है। आप अगर मार्केट के अंदर जाते हैं तो आपको बहुत सारे प्राइवेट शॉप्स भी मिलती है। प्राइवेट शॉप्स के अलावा आपको सरकारी दुकानें भी मिल जाती है। तो यहां पर बेसिकली किसकी बात कर रहे हैं? जब प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर साथ में मिलकर काम करते हैं, इस तरह की इकोनॉमी को क्या कहा जाता है बच्चों? मिक्स्ड इकोनॉमी कहा जाता है, जिसमें कैपिटलिस्ट की भी बात होती है और यहां पर हम सोशलिस्ट के भी कुछ फीचर्स को फॉलो करते हैं। यहां पर किस तरीके से काम किया जाता है कि पब्लिक ऑनरशिप भी है, दैट मीन सरकार की भी फैक्ट्री हो सकती है, सरकार भी जमीन खरीद सकती है, और प्राइवेट ऑनरशिप भी होती है, प्राइवेट कंपनीज भी रहेगी वहां पर, प्राइवेट ऑफिसेज भी रहेंगे, प्राइवेट बिल्डिंग्स भी रहेगी। इसके अलावा अगर हम बात करें, देखिए यहां पर बड़ा इंपॉर्टेंट पिक्चर है, इकोनॉमी के अंदर क्या मिलाया जा रहा है, प्राइवेट सेक्टर की बात कर रहे हैं, पब्लिक सेक्टर की बात कर रहे हैं, दोनों चीजें मिला दी गई हैं। नेक्स्ट अगर यहां पर बात की जाए कि prices are determined by the central planning authority, याद रखिएगा ये सबसे इंपॉर्टेंट फीचर होता है सोशलिस्ट इकोनॉमी, सॉरी मिक्स्ड इकोनॉमी का, कि प्राइजेस जो है वो मार्केट डिसाइड नहीं करेगा, जैसे मैंने बताया है ये centre planning authority that means सरकार डिसाइड करती है। तो पहली चीज तो यहां पर सरकार भी डिसाइड करती है, और कुछ चीजें किससे डिसाइड की जाती हैं, डिमांड एंड सप्लाई से भी डिसाइड की जाती हैं। ऐसा नहीं होगा कि सरकार ने बोल दिया कि नहीं दस रुपए का बेचे तो दस रुपए का ही बेचना है, कई बार डिमांड और सप्लाई का फैक्टर भी चलता है। अब जैसे हम रेगुलर कमोडिटीज की बात करें, फल, दूध, सब्जियां, इसको सरकार कंट्रोल नहीं करती है, अपने हाथ में नहीं रखती है कि नहीं आज अगर दूध का प्राइस फिफ्टी रुपीज पर लीटर है तो डिमांड कितनी भी बढ़ जाए वो आपको फिफ्टी रुपीज पर लीटर में ही मिलेगा, नहीं, वो कम प्राइस बढ़ जाएगा, डिमांड जैसी ही कम हुई प्राइस क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो मिक्स्ड इकोनॉमी में दोनों ही चीजें, दोनों फैक्टर्स काम करते हैं। कुछ चीजों पे सेंट्रल गवर्नमेंट या हमारी सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी प्राइसेस को कंट्रोल करती है और कुछ जगह पे डिमांड एंड सप्लाई वाला सिनेरियो प्रॉपरली यूज किया जाता है। चलिए बच्चों, आई होप आपको मिक्स्ड इकोनॉमी समझ में आ गई होगी। हमारे देश के अंदर मिक्स्ड इकोनॉमी को फॉलो किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर कुछ पॉइंट्स लिखे हैं। मिक्स्ड इकोनॉमी के अंदर क्या होता है, ओन्ड बाय प्राइवेट सेक्टर्स भी होता है, गवर्नमेंट भी के भी सेक्टर्स होते हैं, फ्रीडम टू स्टार्ट बिजनेस है हमारे यहाँ पर, और गवर्नमेंट रेगुलेशंस भी है कि आप बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हो, आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं हम खुद, मतलब कौन सी इकोनॉमी, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी का फीचर है। बट यहाँ पर आपके बिजनेस के, जब आप बिजनेस कर रहे हो तो आपके सरकार के रूल्स एंड रेगुलेशंस को आपको क्या करना होगा, मानना होगा। ये कौन सा फीचर हो गया है आपका, ये आपका सोशलिस्ट फीचर हो गया कि सरकार भी कंट्रोल कर ली है। तो इस तरीके से चीजों को मिक्स किया जाता है ना कि अब देखिए डिमांड एंड सप्लाई के फॉर्म में भी हमारे यहाँ पर प्राइसेस में चेंज आते हैं और यहाँ पर प्राइस को सरकार भी कंट्रोल करती है। तो मिक्स्ड इकोनॉमी के अंदर दोनों फीचर्स आ रहे हैं, कैपिटलिस्टिक के भी आ रहे हैं और सोशलिस्टिक के भी आते हैं। सो मिक्स्ड इकोनॉमी को आज पूरी दुनिया एक बड़े इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट के फॉर्म में फॉलो करती है, क्योंकि यहां पर क्या हो रहा है, हमारा भी पार्टिसिपेशन हो जाता है, सरकार का भी पार्टिसिपेशन यहां पर आता है और मार्केट के अंदर एक कंपटीशन भी बनी रहती है, जो कि किसी भी हेल्दी इकोनॉमी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए बच्चों, आई होप आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होगी। अब बड़ा इंपॉर्टेंट से कुछ फैक्टर्स हम डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पर national income के। अब पहली बात, national income क्या होती है? I want कि आप वीडियो को एक मिनट या एक सेकंड के लिए पॉज करके इस सारे पॉइंट्स को पढ़ें। देखिए यहां पर क्या कहा जा रहा है, national income is the sum of total of the value of the goods and services manufactured by the resident of the country in a final year, in sorry, in a financial year within its domestic boundaries or outside. It is the net amount of income of the citizen by production in a year. बड़ी सिंपल सी चीज है। national income देश के अंदर जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस किया जा रहा है मनी के फॉर्म में, जितनी भी चीजें आप प्रोड्यूस करते हैं, कार्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, क्लॉथ्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, कमोडिटीज प्रोड्यूस कर रहे हैं, फूड प्रोड्यूस कर रहे हैं, सर्विसेज के अंदर क्या आ जाएगा यहाँ पर, आईटी सेक्टर आ जाएगा, बैंकिंग सेक्टर आ जाएगा, जितनी भी हमारी इंडस्ट्रीज है जो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं उसकी जो एक इनकम जनरेट होती है, जो नेट इनकम जनरेट होती है, उसी बेसिकली इनकम को क्या कहा जाता है यहाँ पर बच्चों, national income कहा जाता है। यहां पर एक और पॉइंट है, सिर्फ इंडिया के अंदर नहीं, अब्रॉड से भी, बाहर से भी अगर हमें कोई इनकम हो रही है, बाहर से इनकम कैसे होती है, आपने किसी दूसरे देश को लोन दिया था, उस लोन का इंटरेस्ट जब वो देश आपको चुका रहा है वो आपकी इनकम हो जाएगी। इंडियन गवर्नमेंट ने बाहर कहीं पैसा इन्वेस्ट करा हुआ है, उस इन्वेस्ट का जो इंटरेस्ट आ रहा है वो आ जाएगी। बाहर का कोई पर्सन है, इंडिया का जो कोई पर्सन है वो अमेरिका में जाके जॉब कर रहा है, पैसा वहां कमाता है, सेंड या कर रहा है, तो ये भी इनकम बाहर से ही आ रही है हमारी।
ये सारा जो कैलकुलेशन होता है, जो पूरी इनकम हमारी आ जाती है ओवरऑल, उसी को क्या कहा जाता है बच्चों? national income यहां पर कहा जाता है। अब जैसे कि बेसिकली बात की जाए तो ये पिक्चर हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हमारे great old man of India Dada Bhai Naoroji. Dada Bhai Naoroji ने आजाद भारत से, या कह सकते हैं कि बहुत पहले ही देश की national income को निकालने के लिए बहुत सारे प्रयास किए थे। इस पॉइंट से क्वेश्चन बन सकता है कि national income को कैलकुलेट करने का सबसे पहला प्रयास या सबसे पहला एफर्ट किसने लगाया था, तो वो थे हमारे दादा भाई नौरोजी, जिन्हें the great old man of India के नाम से भी जाना जाता है। अब यहां पर कुछ फैक्चुअल चीजें देख सकते हैं, देख लेते हैं कि 1876 के अंदर दादा भाई नौरोजी वो पहले पर्सन थे जिन्होंने देश के national income को, राष्ट्रीय आय और पर कैपिटल इनकम को, कि हर पर्सन की, एक आदमी की इनकम कितनी है देश में एनुअली, उसको निकालने का ट्राई किया था। किसने? दादा भाई नौरोजी ने। और किस ईयर में किया था? 1967 68 के अंदर किया था। इसके अलावा दादा भाई नौरोजी से economics में और दो तीन क्वेश्चन भी बन सकते हैं। दादा भाई नौरोजी की एक फेमस बुक है poverty and un British rule of India. ये पूछा जाता है कि बुक किसने लिखी है, ये दादा भाई नौरोजी ने बुक लिखी थी, poverty and un British rule of India. यहां पर बताया गया था कि किस तरीके से अंग्रेजों ने हमारे देश के रिसोर्सेस का, नेचुरल रिसोर्सेस का यूज किया, उसे एक्सट्रैक्ट किया और किस तरीके से ब्रिटेन के अंदर भेज दिया या हमारे देश को धीरे धीरे गरीब बनाते गए, इस बुक के अंदर बताया गया था। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो यहां पर इनकी बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है, ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी किसने प्रोड्यूस करी थी। ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी को भी दादा भाई नौरोजी ने ही प्रोड्यूस किया था नाइनटीन्थ सेंचुरी के अंदर, 19वीं शताब्दी के अंदर। ड्रेन ऑफ वेल्थ का बेसिकली मतलब ये होता है कि किस तरीके से ब्रिटिशर्स ने यहां से पैसा, यहां के नेचुरल रिसोर्सेस से या यहां के नेचुरल रिसोर्सेस को उठा के ब्रिटेन में ड्रेन कर दिया, बहा दिया, किस तरीके से कितना पैसा वो देश से ले गए और वहां जाके उस पैसे को इन्वेस्ट कर दिया। ये drain of wealth theory Dada Bhai Naoroji ने प्रपोज करी थी, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज है। इसके अलावा अगर यहां पर बात की जाए कि ऑफिशियल अटेम्प्ट national income को कैलकुलेट करने का आजादी के बाद किसके थ्रू लिया गया था, यहां पर लिया गया था पीसी महालनोबिस के द्वारा 1949 में। 1949 में पहली बार एक ऑफिशियल अटेम्प्ट किया गया देश की national income को कैलकुलेट करने का और एक नेशनल इनकम कमेटी बनाई गई जिसके अध्यक्ष कौन थे? पीसी महालनोबिस, जो कि प्रोफेसर थे, बेसिकली economics के प्रोफेसर थे। 1949 में पहली बार यह तय करा। अब ये क्वेश्चन आ जाता है कि आज की तारीख में हमारे देश में national income कौन कैलकुलेट करता है, कौन सी गवर्नमेंट बॉडी या ऑर्गेनाइजेशन है जो national income का कैलकुलेशन करती है। तो आपको याद रखना है सीएसओ, जिसका ये लोगो है, Central Statistics Organisation, Central Statistics Organisation CSO जो है वो आज उसके पास ये टास्क है, उनको ये कार्य दिया गया है कि वो हमारे देश की national income को कैलकुलेट करें। इस स्लाइड से बहुत सारे क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं। आप अगर नोट्स खुद के हाथ से बनाते हैं तो इस स्लाइड को थोड़ा सा इंपॉर्टेंटली नोट कीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने यहां पर डिस्कस करें, क्योंकि ये क्वेश्चन कई एग्जाम्स में पूछा गया है कि देश के अंदर national income को कैलकुलेट करने की कौन सी बॉडी है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें बच्चों, national income के अंदर बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, इसको कैलकुलेट करने के तरीके भी अलग-अलग होते हैं, और national income को अगर बात की जाए तो मेजर करने के लिए भी बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं और बहुत सारे कॉन्सेप्ट होते हैं। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है बच्चों जीडीपी। आपने सुना होगा कि कोविड के टाइम पे देश की जीडीपी कम हो गई है, देश की जीडीपी धीरे-धीरे बढ़ती जा रही है। अभी जीडीपी क्या होता है? जीडीपी का बेसिकली मतलब होता है बच्चों ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन। चलिए इसको समझते हैं कि जीडीपी होता क्या है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पिक्चर है, है ना। तकरीबन अगर मैं बात करूं कि जब कोविड नाइनटीन की पहली वेव आई थी, उसके बाद ये पिक्चर जब देश के अखबारों में छपा, जैसे ही पिक्चर आया तो हमारा देश पूरी तरीके से निराश हो गया था, because lockdown के अंदर यहां पर देखिए एक पॉइंट बताया जा रहा है कि देश की जो जीडीपी है वो minus twenty three point nine percent के अंदर चली गई थी, minus twenty three point nine percent से नीचे गिर गई। देखिए दूसरी कंट्रीज की भी जीडीपी कम हुई थी, सिर्फ चाइना को छोड़ के जहां से कोरोना आया था उसकी जीडीपी बढ़ी थी, इतनी बढ़ गई थी, थ्री पॉइंट टू बढ़ गई है। बट बाकी जिन कंट्रीज के ऊपर जीडी इफेक्ट हुआ है कोविड का, जिन इकोनॉमिक्स के ऊपर इफेक्ट हुआ है, उनकी जीडीपी क्या होती गई थी, धीरे धीरे कम होती गई है। और सबसे कम यहां पर बात की जाए इन मेजर कंट्रीज में तो वो हुई थी भारत की, minus twenty three point nine percent GDP कम हुई थी। अब आप समझते हैं कि जीडीपी बेसिकली होता क्या है बच्चों, कोई डिफिकल्ट सी चीज नहीं है, मैंने पहले भी कहा है सारी चीजें कॉन्सेप्चुअल हैं, आपको सिर्फ बेसिक को अच्छे से समझना है, बाकी कोई डिफिकल्ट जैसी चीज नहीं है। देखिए सिंपल सा लॉजिक होता है जीडीपी का, gross domestic product is the total market value of all the finished goods and services produced within a country's border in a financial year. जितनी भी चीजें, जितनी भी गुड्स और जितनी भी सर्विसेज देश के अंदर प्रोड्यूस की जाती हैं, देश की बाउंड्री के अंदर, देश के बाहर नहीं। अब इसमें मोबाइल इनकम ऐड नहीं होगी कि कोई आदमी बाहर काम कर रहा है और उसने पैसे इंडिया में भेज दिए, नहीं, वो नहीं जीडीपी में आता है। जीडीपी के अंदर क्या आ रहा है, एक पॉइंट याद रखना है कि gross domestic products is the total market value. जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज देश में प्रोड्यूस हुई है, जितना भी माल प्रोड्यूस हुआ है, सामान प्रोड्यूस हुआ है, सर्विसेज प्रोड्यूस की गई है, उसकी जितनी भी कीमत है, जितनी भी वैल्यू है, वो सर्विसेज कहां प्रोड्यूस होनी चाहिए? पहली बात तो with in the countries boundary, कि देश के अंदर ही प्रोड्यूस होनी चाहिए, और इन अ फाइनेंशियल ईयर, हमारे फाइनेंशियल ईयर के अंदर प्रोड्यूस होनी चाहिए। आप कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे बताइएगा कि हमारा फाइनेंशियल ईयर क्या चलता है, है ना। फाइनेंशियल ईयर हमारा कौन सा है, जनवरी से लेकर दिसंबर तक है हमारा फाइनेंशियल ईयर या कोई और है। तो साल भर के अंदर जितनी भी चीजें प्रोड्यूस होती हैं यहां पर, उनकी वैल्यू को ही क्या कहा जाता है बच्चों, GDP, domestic gross domestic product within the boundary of a country, domestically जो प्रोड्यूस हो रही है, इसलिए इसे जीडीपी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट के अंदर बात की जाए तो देखिए यहां पर मैंने खुद नहीं बता दिया, हमारा जो फाइनेंशियल ईयर है वो 1 अप्रैल से 31 मार्च तक चलता है। जो हमारा फाइनेंशियल ईयर होता है हमारा वो 1 अप्रैल से 31 मार्च तक चलता है ना। याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट पिक्चर है। क्यों जीडीपी इंडिया की कम हो गई थी यहां पर, आप खुद सोचो ना। यहां पर क्या लिखा है कि साल भर के अंदर जितना भी मार्केट की वैल्यू होती है, जितनी भी चीजों को, गुड्स को, सर्विसेज को आप क्या करते हो, प्रोड्यूस करते हो। अब यहां पर क्या हो गया, देश में नहीं पूरी दुनिया में क्या लग गया, लॉकडाउन लग गया। लॉकडाउन लग गया तो सारी फैक्ट्रीज बंद, फैक्ट्रीज बंद मतलब गुड्स तो प्रोड्यूस हो ही नहीं सकते, लोग भी अपने घरों में कैद हैं तो सर्विसेज भी नहीं आ सकती। ऐसा नहीं था ना कि आप बाहर जाके मेले में घूम रहे हो या ओला से या उबर से जा रहे हो, होटल में रुक रहे हो, टैक्सी ले रहे हो, सब बंद। जब गुड्स एंड सर्विसेज ही बंद हो गई है तो यहां पर जीडीपी ऑटोमेटिकली आपकी डाउन जानी थी। बट सबसे इंपॉर्टेंट मेजर इफेक्ट किस पे पड़ा था, इंडिया के ऊपर पड़ा था। बट अगर हम आज की बात करें तो आज हमारी जीडीपी धीरे धीरे बहुत अच्छी तरीके से ग्रो कर गई है। चलिए बच्चों, आई होप आपको जीडीपी का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट अगर पॉइंट की बात की जाए बच्चों, वो होता है जीएनपी, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। देखिए बड़ा सिंपल सा है, gross national product total income of the country including income from abroad. GDP में क्या हो रहा था कि डोमेस्टिक ही जितनी इनकम थी हम उसी की बात कर रहे थे। जीएनपी में आपको सिर्फ एक सिंपल सा पॉइंट याद रखना है कि जो including the income from abroad, जो बाहर से हमारी इनकम आती है, बाहर से जो देश में पैसा आ जाता है उसको भी जोड़ लो आप। मार्केट के अंदर, देश के अंदर जितनी गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू है वो तो होगी, बाहर भी जो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करें देश के बाहर उसकी जो वैल्यू है उसको भी इसमें ऐड कर लिया जाता है। यहां पर क्या लिखा है, it takes the income earned by the citizen of country present within the within और outside the country into consideration. That means उन लोगों की इनकम को तो कैलकुलेट किया जाता ही है जो कि देश के अंदर है, विद इन द बाउंड्री है, बट जो आउटसाइड ऑफ द कंट्री है, जो देश की बाउंड्री के बाहर भी इनकम जनरेट कर रहे हैं, उनकी इनकम को भी जीएनपी में कैलकुलेट किया जाता है। तो यहां पर जीडीपी और जीएनपी में मेजर डिफरेंस क्या है, जीडीपी में इनकम फ्रॉम अब्रॉड या आउटसाइड इनकम को कैलकुलेट नहीं किया जाता था, जीएनपी के अंदर आउटसाइड इनकम को कैलकुलेट किया जाता है, याद रखिएगा। It excludes the income generated by the foreign nationals who are residing in the country. कि अगर इंडिया के अंदर बाहर का कोई आदमी रह रहा है और वो इंडिया के अंदर पैसे कमा रहा है तो फिर उस इनकम को ऐड इसमें नहीं करते हैं। हाँ, इंडिया का आदमी बाहर रह रहा है, वो कमा रहा है, इंडिया में पैसे भेज रहा है, उस पॉइंट को यहां पर ऐड किया जाता है। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको सिर्फ याद रखना है कि इनकम फ्रॉम अब्रॉड जीएनपी के अंदर कैलकुलेट की जाती है। जैसे यहां पर इसका फॉर्मूला भी हमने लिख लिया है कि GNP is equal to GDP plus income from abroad, की बाहर से जो आपकी आय आ रही है। जैसे एग्जांपल है, ये यूएसए का मैप है, मान लेते हैं कि ये जो पर्सन है ये यूएस के अंदर काम कर रहा है, इसकी जो फैमिली है अभी अर्निंग कहां कर रहा है, यूएस के अंदर कर रहा है, डॉलर में करता है। इसकी फैमिली कहां पर है, इसकी फैमिली मान लेते हैं इंडिया के अंदर है। अब यहां पर ये जो पैसे भेज रहा है, ये ट्रांजैक्शन करेगा इंडिया के अंदर, तो जो मनी इसने भेजी है वो किसके अंदर कैलकुलेट होगी, वो जीडीपी में कैलकुलेट नहीं होगी, क्योंकि जीडीपी में इनकम फ्रॉम अब्रॉड नहीं आ रही थी। जो पैसा वो भेज रहा है, जो सर्विसेज के थ्रू पैसा भेज रहा है, जो भी ट्रांजैक्शन हो रहे हैं वो किसके अंदर कैलकुलेट हो जाएंगे बच्चों, जीएनपी के अंदर कैलकुलेट हो जाएंगे। याद रखिएगा, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है ना, चीजें बड़ी सिंपल है इसके अंदर, बस लॉजिक को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं बच्चों, net domestic product. Net domestic product के अंदर होता है कि net domestic product is the monetary value of finished goods and services produced by a country citizen in a given period after the dedicate deducting depreciation. अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है जिसके ऊपर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, वो है डेप्रिसिएशन। यहां पर क्या बोल रहे हैं जीडीपी के अंदर, सॉरी एनडीपी के अंदर, कि यहां पर क्या होता है कि मॉनेटरी वैल्यू फिनिश्ड गुड्स की होती है, जितने भी फिनिश्ड गुड्स, जितनी भी services within the boundary of a country है, उनकी टोटल वैल्यू, उसमें से आप क्या माइनस कर देते हैं, डेप्रिसिएशन। अब ये डेप्रिसिएशन क्या होता है, कुछ रिकॉल हो रहा है? सिंपल सा कॉन्सेप्ट बताता हूं मैं आपको। आपने आईफोन खरीदा है मान लीजिए वन लाख रुपीस का, आपने उस आईफोन को दो साल चलाया, तीन साल चलाया, जब आप उसको मार्केट में बेचने जाते हैं तो उस आईफोन की जो कीमत है वो एक लाख रुपए से घट के पचास हजार हो जाएगी। दैट मीन्स टाइम के साथ साथ हर गुड्स की जो कीमत है वो क्या होती जाती, कम होती जाती है। तो यहां पर जब कीमत कम होती जाती है, इस कीमत के कम होने को ही बेसिकली क्या कहा जा रहा है बच्चों, डेप्रिसिएशन कहा जा रहा है। जैसे आप कार अगर परचेस करते हैं, आप देखते होंगे कि कार का जो इंश्योरेंस आपको पे करना पड़ता है हर साल वो धीरे धीरे कम होता जाता है, क्योंकि कार का जो इंश्योरेंस है वो कार की वैल्यू के ऊपर पे किया जाता है। बट कार की वैल्यू हर साल धीरे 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 धीरे, कोई भी गुड्स हो उसकी वैल्यू धीरे धीरे क्या होती जाती है, कम होती जाती है। और ये जो वैल्यू कम हो रही है, इसी वैल्यू कम होने को बेसिकली हम क्या कहते हैं बच्चों, डेप्रिसिएशन कहते हैं। तो जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज किसी कंट्री के अंदर प्रोड्यूस हुए हैं उनकी टोटल वैल्यू, उसमें से आप माइनस क्या कर देते हो, डेप्रिसिएशन, क्योंकि टाइम के साथ साथ इनकी वैल्यू कम हो रही है, उसी को बेसिकली क्या कहा जाता है बच्चों यहाँ पर, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट या एनडीपी कहा जाता है। जैसे यहां पर लिखा है देखिए, NDP is equal to GDP. GDP क्या थी हमारी, total value of goods and services producing within the boundary of a country. तो जीडीपी में से अगर आप डेप्रिसिएशन को माइनस कर देते हैं बच्चों, तो यहां पर क्या आ जाता है आपका, एनडीपी आ जाता है, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट आ जाता है। जैसे जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज से आपने जो वैल्यू मनी में आई थी उसमें से माइनस क्या कर दिया आपने, डेप्रिसिएशन कर दिया, तो आपका आ जाता है एनडीपी। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बड़ा लॉजिकली कॉन्सेप्ट है, इसको याद रखिएगा, बड़ा ही सिंपल सी चीज थी। नेक्स्ट हम बात करें तो ऐसी एक चीज होती है नेट नेशनल प्रोडक्ट, ये भी बड़ा सिंपल है। यहां पर सिर्फ ये होता है कि जो गुड्स एंड सर्विसेज हम प्रोड्यूस कर रहे थे उसके अंदर हम क्या जोड़ देते हैं, इनकम फ्रॉम अब्रॉड भी जोड़ देते हैं। जैसे इसके पहले अगर हम बात करें एनडीपी की बात करें तो एनडीपी के अंदर क्या हो रहा था, produce by the country citizen, सिर्फ देश के नागरिक जो प्रोड्यूस कर रहे हैं उन्हीं गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू की बात कर रहे थे। बट अगर हम एनएनपी की बात करें तो एनएनपी में क्या होता है, कंट्री सिटीजन की देश के नागरिकों ने वो सर्विस प्रोड्यूस तो करी है, ओवरसीज भी आ जाते हैं, बाहर के नागरिक भी आ जाते हैं, उन्होंने भी जो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करे हैं उसकी जो टोटल वैल्यू होगी उसमें से आप क्या माइनस कर दो, वही डेप्रीसिएशन। अब इसको प्रॉपरली फॉर्मूले के थ्रू अगर बच्चों में बात करूं तो एनएनपी का क्या मतलब होता है, बेसिकली जीएनपी माइनस डेप्रिसिएशन। और अगर मैं और इसको आसान शब्दों में बात करूं तो आपको क्या करना है, एनएनपी में टोटल जीडीपी ले ली, जीडीपी के अंदर किस किस की मनी की वैल्यू आ गई है, देश के अंदर रहने वाली गुड्स एंड सर्विसेज की मनी की वैल्यू, प्लस इसमें आपने क्या कर दिया, इनकम फ्रॉम अब्रॉड कर दिया। इनकम फ्रॉम अब्रॉड के अंदर क्या हो गया, बाहर से जो पैसा आया उसकी मनी की वैल्यू आ गई, और इसमें से आप माइनस कर दो क्या, डेप्रिसिएशन। तो जब ये तीनों चीज आप कर देते हो तो जो अमाउंट निकल के आता है वो होता है आपका नेट नेशनल प्रोडक्ट। और यही बेसिकली देश की प्रॉपरली national income होती है। national income को अगर प्रॉपरली कैलकुलेट करना है आपको, एग्जैक्टली कैलकुलेट करना है, तो वो एनएनपी के थ्रू आप करोगे, आप जीडीपी के थ्रू नहीं करोगे, क्योंकि जीडीपी में आपने क्या करा, बाहर की इनकम तो ली ही नहीं, डेप्रिसिएशन तो लगाया ही नहीं। बट यहां पर एनएनपी में आप क्या करते हो, आप देश के अंदर की इनकम को भी कैलकुलेट करते हो, इनकम फ्रॉम अब्रॉड को भी आपने कैलकुलेट कर लिया है, और उसमें से माइनस क्या कर दिया आपने, उसमें से माइनस आपने डेप्रिसिएशन भी कर दिया है। तो जो अमाउंट निकल के आता है बच्चों वो एग्जैक्टली एक वैलिड अमाउंट होता है। दैट्स वाई क्या होता है, जितनी भी कंट्रीज की जो बड़े-बड़े इकोनॉमिकल ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, जब वो कंट्री का इकोनॉमिक ग्रोथ को निकालते हैं तो वो कंट्री की जीडीपी के बेस पे नहीं निकालते हैं, वो कंट्री की एनएनपी की बेस के ऊपर निकालते हैं। याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट सा कॉन्सेप्ट था। चलिए अब यहां पर कुछ क्वेश्चंस हम कर लेते हैं, बड़े ही बेसिक से क्वेश्चंस हैं, बड़े ही इजी क्वेश्चंस हैं। इन सारे क्वेश्चंस में से कुछ क्वेश्चंस का आंसर मैं आपको दे दूंगा और कुछ क्वेश्चंस का आंसर आपको मुझे बताना है कि बेसिकली इनका आंसर क्या होगा, है ना बच्चों। बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और बड़े बेसिक से क्वेश्चंस हैं economics के। पहली बात की जाए, which type of economy is Indian economy. देश की हमारी जो इकोनॉमी है, जो भारत की इकोनॉमी है, वो कौन सी तरह की इकोनॉमी है, किस टाइप की इकोनॉमी है। पहला क्या हो जाएगा, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी, इंडस्ट्रियलिस्ट इकोनॉमी जिसे हम कहते हैं। दूसरा है सोशलिस्ट इकोनॉमी, तीसरा है मिक्स्ड इकोनॉमी और डी है हमारा मार्केट इकोनॉमी। बड़ा आसान सा आंसर है इसका, बड़ा आसान आंसर क्या हो जाएगा, ऑब्वियसली हमारी जो देश की इकोनॉमी है वो मिक्स्ड इकोनॉमी है, कि यहां पर प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर दोनों का ही प्रॉपर पार्टिसिपेशन होता है देश की इकोनॉमी को चलाने के लिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which organisation calculate GDP in India. ये मैंने क्वेश्चन आपको बताया था, है ना, पूछा था भी था कि बड़ा आसान सा है और कई बार पूछा जाता है।
कौन सा ऑर्गेनाइजेशन ऐसा है जो देश की जीडीपी को कैलकुलेट करता है? या बेसिकली बात करें कि देश की जीडीपी, देश की NATIONAL INCOME, इन सबको कैलकुलेट करता है। पहला ऑप्शन है यहाँ पर सीएसओ, दूसरा है एनएसएसओ, सी है आईएसओ और डी है हमारा फाइनेंस मिनिस्ट्री। सिंपल सा आंसर होगा इसका बच्चों, हमने डिस्कस कर लिया है यहाँ पर। इसका जो भी आंसर है आप मुझे वो कमेंट बॉक्स के अंदर दीजिएगा कि देश के अंदर बेसिकली कौन सा ऑर्गेनाइजेशन हमारी जीडीपी को कैलकुलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है the total amount of income from economic activities across the country in a year is called. जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज के थ्रू हम पैसा कमाते हैं अक्रॉस द कंट्री, डेप्रिसिएशन हटा दिया उसमें से हमने, इनकम फ्रॉम अब्रॉड जोड़ दिए, जो भी चीजें हमने करी, जितना भी पैसा हम कमा रहे हैं, है ना, अक्रॉस द कंट्री जितना भी कमा रहे हैं उसको बेसिकली क्या कहा जाता है। पहला है आपका NATIONAL INCOME, दूसरा है आपका पर्सनल इनकम, खुद की इनकम, तीसरा है आपका डोमेस्टिक इनकम, कि देश के अंदर ही जो इनकम है वो डोमेस्टिक इनकम है, और चौथा ऑप्शन बोल रहा है यहाँ पर नन ऑफ द अबव। इसका आंसर भी आप कमेंट बॉक्स के अंदर दीजिएगा कि इसका आंसर क्या है ना। बड़े इजी क्वेश्चन से, कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन economics के नहीं पूछे जाते हैं exam में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, which sector contributes the most income to India's economy. इसका आंसर भी आपको देना है कि कौन सा सेक्टर इंडिया की इकोनॉमी में सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है। पहला सेक्टर है प्राइमरी, बी है सेकेंडरी, सी है टर्सरी और डी है आपका ऑर्गेनाइज सेक्टर। बताइएगा इसका आंसर भी कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कौन सा सेक्टर इंडियन इकोनॉमी के अंदर सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है। नेक्स्ट पॉइंट की बात की जाए, ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। What is the base year of calculating India's GDP? अभी बेस ईयर क्या होता है? देखिए नाम से क्लियर हो रहा है बेस ईयर। एक साल ऐसा होता है जिसको बेस बना के, जिसको आधार बना के जीडीपी को कैलकुलेट किया जाता है। मान लीजिए बेस ईयर कुछ होगा, उस साल अगर 100% जीडीपी के मनी की वैल्यू आई है तो इस साल अगर 200% आ गई है, दैट मींस हमने क्या करा है, हमारी जीडीपी 100% क्या हो गई है, इंक्रीज हो गई है। तो एक बेस मान लिया जाता है कि इसके कॉन्टेक्स्ट में जब जीडीपी को कैलकुलेट किया जाएगा, किसी भी साल की जीडीपी को इसी साल के कॉन्टेक्स्ट में कैलकुलेट किया जाएगा, तो इंडियन कॉन्टेक्स्ट के अंदर वो बेस ईयर क्या है याद रखना है आपको। यहां पर बहुत डिटेल में आपको बेस ईयर में अभी नहीं बता रहा हूं क्योंकि अभी उसकी जरूरत नहीं है आपको कि बेस ईयर को आप बहुत डिटेल में जाने। एक फैक्चुअल पॉइंट के फॉर्म में, एक सिंपल से फॉर्म में मैंने आपको बता दिया कि एक ऐसा साल जिसको आधार मान के जीडीपी कैलकुलेट की जाती है, तो इंडिया के कॉन्टेक्स्ट के अंदर हमारा जो बेस ईयर है बच्चों वो है 2011-12, याद रखिएगा। आज हमने बहुत सारे कॉन्सेप्ट economics के समझ लिए हैं, बेसिक economics के जो कॉन्सेप्ट है वो प्रॉपरली हमारे पूरे कंप्लीट हो गए हैं। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि economics जो है तो बहुत डिफिकल्ट सा सब्जेक्ट नहीं है, बड़ा आसान सा सब्जेक्ट है। और एनडीए के अंदर जो economics के क्वेश्चंस आते हैं वो मेजरली डायरेक्टली पूछे जाते हैं, इनडायरेक्टली भी अगर वो पूछते हैं क्वेश्चंस तो वो बिल्कुल आसान से क्वेश्चंस होंगे, या जो बेसिक्स हम कर रहे हैं उस बेसिक से बन के ही आगे क्वेश्चन आने वाला है। हाँ, मेजरली क्वेश्चंस अगर वो economics में देखे जाए तो वो कहीं ना कहीं स्कीम से पूछते हैं, जो economics के आगे वाले लेक्चर्स में हम प्रॉपरली कंप्लीट करेंगे। चलिए बच्चों, इसी तरीके से आप मेहनत करते रहिए, इसी तरीके से आप जो है अपनी पढ़ाई को अच्छे से कंटिन्यू करिए और जल्दी से आपका जो NDA का ड्रीम है, जो नेशनल डिफेंस एकेडमी का के अंदर जाने का सपना है, उस सपने को पूरा करिए। मैं और हमारी PHYSICS WALLAH की पूरी टीम आपके सपने को पूरा करने में अपने 100% एफर्ट्स लगा रही है। चलिए बच्चों, तब तक के लिए जय हिंद।